हेलो सौरभ, कैसे हैं आप?
बस बढ़िया प्रणय, तुम बताओ।
सौरभ, आज एक विषय पे मुझे आपसे चर्चा करनी थी। अभी आपने देखा होगा पिछले एक दो साल में जो वैज्ञानिक हैं उनके साथ उनका और समाज का थोड़ा एक अजीब सा रिश्ता रहा है। मतलब कि जैसे एक तरी एक तरफ तो साइंस और साइंसदानों की बहुत प्रशंसा हुई है, क्योंकि आप देख लीजिए कोविड वैक्सीन्स वगैरह जो आई हैं तो एक बहुत ही मतलब रेवोल्यूशनरी चीज हुई थी, तो एक तो काफी प्रशंसा हुई है और दूसरी ओर काफी आलोचनाएं भी चल रही है। कई लोग साइंस के एक्सपर्टीज से थोड़े ऊब चुके हैं, सब लोग अपने आप को एक्सपर्ट समझते हैं। फिर ऐसा भी हुआ है कि साइंस दानों की ये भी आलोचना हुई है कि जैसे जो चीन में शायद जो वुहान वायरोलॉजी इंस्टीट्यूट से कुछ कनेक्शन था या नहीं था वो पता नहीं, बट साइंस के काफी जो एस्टेब्लिश्ड रिसर्चर्स हैं उन्होंने पहले ही उस थियरी को नकार दिया था, तो फिर उसके ऊपर भी थोड़ी आलोचना हुई। तो मुझे लगा इसी विषय पे थोड़ा और गहरा सम, सम, गहराई से समझते हैं कि Scientific Method, साइंस होता क्या है, कैसे किया जाता है, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि काफी क्लियर है काफी लोगों को। तो आपको क्या लगता है इस विषय के बारे में?
बहुत बहुत बढ़िया, मतलब जो एकदम जिसको कहते हैं कि हमारी रोज की जिंदगी से जुड़ा हुआ विषय है और इससे इसको लेकर के काफी लोगों के मन में बड़े सारे जिसको कहते हैं ना, खासकर पिछले 10-20 साल में जिस भ्रम बहुत ज्यादा फैल गए कि साइंस जो है वो भी साइंस भी एक तरीका है ऐसा, और भी बड़े सारे तरीके हैं, है ना।
हम्म।
तो जैसे कुछ 5-6 तरीके हैं सच ढूंढने के, जैसे भगवान को ढूंढने के 10 तरीके होते हैं ना, वैसे साइंस भी एक तरीका है।
हाँ। हम्म। हाँ।
और ये हिंदुस्तान में हमें बड़ा अपील करता है क्योंकि भाई truth is a pathless land, ये तो कृष्णमूर्ति जी कही गए हैं।
हम्म।
तो भाई जब सच ढूंढने की कोई राह ही नहीं है तो फिर आगे क्या बोलना, ठीक है।
हम्म। हाँ।
तो, तो मुझे लगता है कि साइंस को और हम लोग काफी हर चीज को स्पिरिचुअलिटी से जोड़ते हैं क्योंकि वो भी तो एक सच की खोज है और साइंस एक भौतिक सच की खोज है, तो ये एक बड़ी गड़बड़ हो जाती है।
हम्म। हाँ।
तो आई थिंक ये थोड़ा बारीकी से, क्योंकि शब्दों के जाल में फंस जाते हैं फिर वरना हम, तो इसको थोड़ा बारीकी से डिस्कस करना चाहिए, वरना हम जाल में फंस के कोई फिर मकड़ी आके पकड़ खा जाएगी हमको।
हम्म, हम्म। हाँ, तो इसीलिए उसको, अ, उ-, उसको गलत प्रूव करने के लिए हमको एक साइ-, असली साइंटिस्ट को लाना पड़ेगा। तो इसीलिए इस बार इस पुलियाबाज़ी में हमसे जुड़ रहे हैं Nihar Shah.
हाँ।
Nihar Assistant Professor है Carnegie Mellon यूनिवर्सिटी में कंप्यूटर साइंस और मशीन लर्निंग डिपार्टमेंट में, और काफी फोड़ू इंसान है वो। <laughs> मैं उनको कॉलेज से जानता हूँ और उन्होंने, अ, काफी रिसर्च किया है मशीन लर्निंग, अ, और साइंटिफिक प्रोसेस, पीयर रिव्यू वगैरह के बारे में। तो मैंने सोचा निहार को ही बुलाते हैं और उनसे ही समझते हैं असली साइंस के बारे में। तो निहार, बहुत बहुत स्वागत है आपका पुलियाबाज़ी में।
हाँ, नमस्कार प्रणय, नमस्कार सौरभ, और बहुत धन्यवाद मुझे निमंत्रण देने के लिए यहाँ पे।
बिल्कुल, तो एकदम शुरू करते हैं निहार शुरुआत से। तो एक तो हमारे स्कूल में साइंस एक विषय की तरह समझाया जाता है, तो साइंस एक विषय है और हिस्ट्री और ज्योग्राफी साइंस नहीं है, <laughs> ऐसे हमारी धारणा हो जाती है। तो ये भी एक गलत बात है, सब कुछ साइंस से ही सीखते हैं। तो इसीलिए मुझे लगा हम लोग शुरुआत यहीं से करते हैं कि जो विज्ञान को हम लोग की जो प्रक्रिया होती है वो क्या होती है, वहां से शुरुआत करते हैं। तो ये एपिसोड हम लोग समझने की कोशिश कर रहे हैं विज्ञान के पीछे के विज्ञान की। तो इस प्रक्रिया <laughs> में क्या है ये Scientific Method, साइंटिफिक प्रक्रिया या फिर साइंस का तरीका? अब
जी। जी, जी। सो एकदम अ, बेसिक तरह से समझे तो Scientific Method में अ, सबसे पहले आप मान लो कोई सवाल होगा आपको, जैसे कि वैक्सीन्स आजकल कोविड और वैक्सीन्स का बहुत चल रहा है, तो ये सवाल होगा कि कोई एक वैक्सीन बना है, वो काम करता है या नहीं, आपको पता करना है। अब उसके लिए सबसे पहले एक हाइपोथेसिस लिखेंगे। तो हाइपोथेसिस मतलब एक कोई सवाल जो एकदम स्पष्ट तरह से लिखा जाए, ठीक है? अ, जैसे कि आप कहेंगे कि ये वाली वैक्सीन से इतना एंटीबॉडीज़ आते हैं या इतने ये वैक्सीन से एंटीबॉडीज़ नहीं आती हैं, उस तरह से एक स्पष्ट सवाल लिखेंगे और फिर आप प्रयोग करेंगे। और प्रयोग जो करते हैं उसमें बहुत ध्यान रखना चाहिए कि इस प्रयोग से आपका जो हाइपोथेसिस है उसके बारे में जानकारी मिले। अब प्रयोग करेंगे, प्रयोग से कुछ आंकड़े आएंगे, उस आंकड़े से अब आपको हाइपोथेसिस के बारे में जानकारी मिलेगी। तो या तो ऐसा होगा कि वो आंकड़े आपके हाइपोथेसिस को सहारा देंगे, तो उससे क्या होगा, आपको हाइपोथेसिस पे ज्यादा विश्वास होगा, या ऐसा होगा कि वो आंकड़े हाइपोथेसिस के खिलाफ होंगे, विपरीत होंगे, तो उससे आपको पता चलेगा कि शायद हाइपोथेसिस सही नहीं है। और जब अगर ऐसा हुआ तो आप फिर से वापस जाएंगे, देखेंगे कि अच्छा क्या गलत हो सकता है मेरे हाइपोथेसिस में, फिर नया हाइपोथेसिस बना के ये प्रक्रिया फिर से करेंगे। तो ये सबसे अ, जो बेसिक भाग है साइंस Scientific Method का।
तो इसको अगर मैं कोशिश करूं और सिंपल तरह से करने का एक एग्जांपल लेके तो बोल सकते हैं ऐसा क्या कि जैसे हमको एक अनुमान लगाएंगे, मान लो हम ढूंढना चाह रहे हैं कि भाई मेरे घर से मेरे घर से दूसरा घर कितना दूर है, तो मैं ऐसे एक अनुमान लगाऊं कि भाई लग रहा है कि 15 फीट दूर है। उसके बाद में मैं इंच टेप लेके नाप लूं कितना दूर है, वो शायद 14 फीट हो सकता है कि 16 फीट हो सकता है, पता चल जाएगा मेरा अनुमान सही है या गलत है। इसमें तो कोई दो राय नहीं है कि वो जो डिस्टेंस है वो तो है ही, लेकिन मैंने कुछ अनुमान लगाया अपने अंदाजे से, वो अंदाजा ठीक निकला तो मैं बोलूंगा कि ठीक है और अगली बार मैं अपना अंदाजा करेक्ट कर लूंगा। तो ये एक तरीके का बहुत ही सिंपल <laughs> Scientific Method है।
जी। जी। जी, बहुत बढ़िया। तो ये एकदम सिंपल Scientific Method है, सिंपल उदाहरण है। और बस समझने के लिए देखते हैं एक उदाहरण जो Scientific Method या जो सही हाइपोथेसिस नहीं होगा।
हम्म।
मान लो अगर आप कहें कि मेरे घर से अ, मेरा ऑफिस काफ़ी दूर है।
हम्म।
मान लो ये रहा ये कहा आपने, तो ये हाइपोथेसिस नहीं है क्योंकि इसमें स्पष्ट नहीं हुआ है।
हुँ। हुँ। हुँ।
है ना?
हुँ।
तो स्पष्ट करना बहुत मुख्य है।
ये ये बढ़िया बात है। हुँ, हुँ। ताकि बाद में मैंने मैंने ऐसे बोला ये तो पास ही है। अब उसके बाद में मैं जब नाप लूँ तो बोलूँ हाँ, यही तो मैं बोल रहा था, यही तो पास ही है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
तो बाद में एक हम हम अपने दिमाग को खुद ही समझा लेते हैं, घुमा लेते हैं। तो अगर हमने शुरू में एकदम क्लियर नहीं करके बोला तो हम खुद ही को झुठलाना बड़ा आसान हो जाता है बेसिकली। तो Scientific Method में अक्सर ये चीज़ होती है कि सबसे ज़्यादा हम अपने को ही झुठलाने से रोक रहे होते हैं।
जी, जी और इसीलिए ये Scientific Method में बहुत ज़ोर है कि ये जो साइंस किया गया है, उसकी आलोचना करने का मौका मिलना।
हुँ।
वो आलोचना करने की संभावना होनी चाहिए अ, उसका उस पे सवाल उठाने की संभावना होनी चाहिए।
हुँ।
तो ये जो किस तरह से हाइपोथेसिस लिखते हैं, किस तरह से थियरीज़ बनाते हैं और किस तरह से प्रयोग करते हैं, उसमें इसकी संभावना होनी चाहिए कि उसका आलोचना कर पाएँ।
हाँ, तो वही उसे फॉल्सिफाइबिलिटी कहते हैं ना। अ, तो तो उस पर आते हैं।
जी, जी।
अ, तो जैसा कि आपने बोला निहार, ये तो फ्रांसिस बेकन जो सिक्सटीन हंड्रेड्स में उन्होंने ये Scientific Method को कोडिफाई किया था। तो जो आपने चार स्टेप्स बताए, पहले तो ऑब्जर्वेशन के बेसिस पे आप एक प्रॉब्लम लिखते हैं, उसके बाद हाइपोथेसिस और फिर टेस्ट हाइपोथेसिस और फिर उसके ऊपर आप निष्कर्ष निकालते हैं, है ना? तो ये आपने समझा है। अब इसमें सबसे बड़ी बात है, अब साइंटिस्ट भी तो इंसान है, आप ऐसी हाइपोथेसिस निकालेंगे जो आपको पहले ही आपको लगता है ऐसा ही है, तो आप ऐसी हाइपोथेसिस निकालेंगे और ऐसी टेस्टिंग करेंगे कि वो आपकी हाइपोथेसिस सही ही प्रूव हो जाए। तो इसको आप कैसे अवॉइड करेंगे?
जी, ये ये बहुत ही अ, ज़रूरी बात है जो साइंस और नॉन साइंस या pseudo-science से फ़र्क अ, करता है।
हम्म, हम्म,
तो इसके लिए अम, Scientific Method में अ, कुछ चीज़ें हैं अ, जो हाइपोथेसिस या जो प्रयोग में होनी चाहिए, जो हम बात कर सकते हैं। और उसके अलावा विज्ञान में और भी काफ़ी सारे विज्ञान की जो जो प्रयोग है उसमें और भी चीज़ें हैं जो ज़्यादा ज़्यादा मजबूत करता है कि ऐसी गड़बड़ ना हो। तो जैसे कि एक आपने कहा फॉल्सिफायबिलिटी।
हम्म, हम्म,
तो जब अगर आप हाइपोथेसिस बना रहे हैं या कोई साइंटिफिक थियरी बना रहे हैं, तो वो ऐसा होना चाहिए कि उसकी आलोचना कर पाएँ, ठीक है?
हम्म,
तो कोई कोई प्रयोग होना चाहिए जिससे कि अगर ये हाइपोथेसिस सही नहीं है, तो पता चल पाए कि ये सही नहीं है।
हम्म,
ठीक है? जैसे कि मान लो अ, एक हाइपोथेसिस है कि गॉड एग्ज़िस्ट्स भगवान है।
हम्म,
ठीक है? ये फॉल्सिफायबल नहीं है, क्योंकि अगर भगवान नहीं है तो आप साबित कैसे करें कि भगवान नहीं है?
हम्म, हम्म, हम्म,
है ना? तो ये सही हाइपोथेसिस नहीं होगी।
हम्म।
तो फ़ॉल्सिफ़ाइबिलिटी मतलब कि कोई प्रयोग होना चाहिए जिससे कि वो साबित कर पाएँ कि वो सही नहीं है।
हम्म। हाँ, हम्म। तो उसको नकारा जाना न, नकारा जाने की संभावना होनी चाहिए और उसे ठीक है।
बिल्कुल।
आ, हाँ, तो इसमें भी हम्म, हम्म,
और और ये सवाल अच्छा भी है और ये सवाल भी अच्छा है कि इससे पता चलता है कि हर चीज़ Scientific Method से नहीं होती है। अब भगवान है या नहीं है, ये श्रद्धा का मामला हो गया इसे।
जी।
तो इसीलिए ये श्रद्धा और साइंस में थोड़ा कभी-कभी मिलावट नहीं करनी चाहिए।
हाँ,
जी, और अगर मिल जाए तो हमें ध्यान रखना चाहिए कि क्या-क्या है।
हम्म,
<laughs> ये भी बात ठीक है।
हाँ, हाँ। अच्छा, तो निहार, इसमें एक नल हाइपोथेसिस भी हम लोग अक्सर सुनते हैं, तो ये नल हाइपोथेसिस क्या है, इसकी क्या जरूरत है साइंस के मेथड में?
हाँ, तो अ, जैसे आप वैक्सीन ले लीजिए, ठीक है? तो हमें जानना है कि ये वैक्सीन्स काम करती हैं या नहीं। तो उसके लिए अब रैंडमाइज़्ड कंट्रोल ट्रायल्स करते हैं, है ना? कि मान लो कुछ लोगों को हज़ार लोगों को बुलाया, अब रैंडमली 500 लोगों को वैक्सीन्स दिया, बाकी 500 को कुछ पानी दिया या प्लेसिबो दिया। और फिर हम देखते हैं कि अ, जो 500 लोग जिनको वैक्सीन दिया उनमें से किसको आगे चल के कोविड आया और जिनको नहीं दिया उसमें से किसको कोविड आया। अब इस इस अ, इस समय से आगे ये जो भी आंकड़े आए उसका एनालिसिस करके हमें कुछ नतीजा बनाना है, है ना? तो अब उसके लिए ये नल हाइपोथेसिस और जो कहते हैं अल्टरनेट उसका काम आता है।
हम्म।
तो नल हाइपोथेसिस कहता है कि कुछ नहीं है, यानी कि इसमें वैक्सीन और प्लेसिबो का कोई फर्क नहीं है। तो वो नल हाइपोथेसिस हुआ और हम ये मान के चलेंगे अगर कुछ और जानकारी नहीं है तो हम नल हाइपोथेसिस मान के चलेंगे।
हाँ, हम्म।
या और फिर ये सब जो आंकड़े आए हमारे पास उससे हम स्टैटिस्टिकल एनालिसिस करेंगे और देखेंगे कि ये नल हाइपोथेसिस को हम रिजेक्ट कर सकते हैं क्या।
हम्म। हम्म।
तो स्टैटिस्टिकल एनालिसिस करके फिर हम बताएंगे कि हाँ, नल हाइपोथेसिस सही नहीं है और हमें इतना कॉन्फिडेंस है हमारा जो नतीजा है उस पे। तो जब तक ये नहीं किया हम नल हाइपोथेसिस मान के चलेंगे कि हाँ, कुछ नहीं है।
हुँ।
हम्म।
हुँ।
तो ये बहुत काम आता है।
ये देखो हिंदी में हिंदी में समझने में निहार कितना आसान लग रहा है, बोलो कि कुछ नहीं है।
हाँ।
वो नल हाइपोथेसिस मेरे को तो कॉम्प्लिकेटेड मतलब खुद ट्रांसलेट करना पड़ता है दिमाग में, ये नल हाइपोथेसिस मतलब ऐसे।
<laughs>
तो ये तो आसान आपने बड़ी भाषा में बता दिया कि भई ये कुछ नहीं है।
हाँ।
तो पहली पहला हमारा अनुमान है कि कुछ नहीं है। पहले मान के
जी।
हम्म।
चलते हैं कुछ नहीं है और
जी।
हम्म।
देखते हैं वो अनुमान गलत वो उसको गलत साबित कर दिया तो यानी कुछ है।
जी, बिल्कुल बढ़िया और इस तरह से सोचने में काफ़ी फ़ायदे हैं।
हम्म।
अ, एक मुख्य फ़ायदा ये है कि मान लो किसी ने एक प्रयोग किया जिसमें कि हज़ार लोगों की जगह सिर्फ़ 2 लोगों को बुलाया, मान लो ठीक है, एक्सपेरिमेंट में सिर्फ़ 2 सब्जेक्ट है, मान लो।
हुँ। हुँ। हुँ।
अब क्या है कि उन सिर्फ़ 2 लोगों में से एक को एक को वैक्सीन दिया और ऐसा हो सकता है कि या तो दोनों को अ, एक ही नतीजा आया या तो वैक्सीन वाले को कोविड नहीं आया और प्लेसिबो वाले को कोविड आया। पर अब इतने ये इतना छोटा सैंपल साइज़ है, इतने कम सब्जेक्ट्स हैं, उससे तो आप इतना कुछ कह नहीं सकते, है ना? ये तो बस रैंडम चांस की वजह से ही किसी को वैक कोविड आया, किसी को नहीं आया।
हम्म।
तो अगर अब मान लीजिए कि हम शुरुआत में ये मान के चलते कि वैक्सीन काम कर रहा है।
हम्म।
तो अब ये एक्सपेरिमेंट के बाद भी हम कहते हैं कि वैक्सीन काम कर रहा है, क्योंकि एक्सपेरिमेंट ने तो कुछ जानकारी नहीं दी, तो वो तो गलत होगा ना।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
तो
नहीं, इस टाइप का अविज्ञान तो बहुत कॉमन है निहार, जैसे Twitter पे लोग बहुत हाइपोथेसिस देते हैं, फिर एक हाइपोथेसिस देंगे, फिर होंगे अरे ये मैंने अपने गांव में भी देखा था, ऐसे होता है, तो इसीलिए ये पूरे विश्व में भी होता है, और फिर ये बन जाती है एक थियरी, तो ये अविज्ञान हो गया।
जी। जी। हुँ।
तो इसमें क्योंकि कोई नल हाइपोथेसिस कंसिडर ही नहीं की थी, तो इस वजह से लोग हम अक्सर ये गलती तो करते ही हैं।
जी। जी।
तो इसमें एक और तरीके से इसको फ्रेज करें तो अ, क्या विज्ञान सत्य की शोध नहीं पर असत्य को, कई सारे असत्य को नकारते हुए हम सत्य की ओर पहुंचते हैं, ये कहना ठीक होगा क्या?
जी। हाँ जी, बहुत बढ़िया। हाँ।
हम्म, तो ये अलग हो गया ना, अगर हम सत्य की शोध करें तो हमको पता है क्या है सत्य, और हम लोग शायद हमारा मन भी उस तरीके से काम करे कि हम लोग उसी वैसे ही अ, सबूत ढूंढेंगे जो हमें वो सत्य की और उजागर कर पाए, तो हम लोग का, काफी गलतियां कर सकते हैं।
जी, जी। जी।
ठीक है, तो इसी से जुड़ा हुआ अगला सवाल, अ, विज्ञान और अविज्ञान में हम लोगों ने अ, बात की थोड़ी सी, लेकिन क्या-क्या फर्क है इन चीजों में, क्या-क्या प्रिंसिपल्स आप देखते हैं अ, अच्छे विज्ञान के लिए?
जी, जैसे जी, जी, तो एक हमने ये बात की है फ़ॉल्सिफ़ायबिलिटी, है ना?
हम्म।
अब दूसरा एक प्रिंसिपल जो काफ़ी अ, मुख्य है वो है अ, प्रेडिक्टेबिलिटी, ठीक है?
हम्म।
तो अब प्रेडिक्टेबिलिटी क्या है? तो मान लीजिए कोई थियरी है, साइंटिफिक थियरी। अ, जैसे कि बिग बैंग थियरी करके एक थियरी है जो अ, ब्रह्मांड का विकास कैसे हुआ उसके बारे में है।
हम्म।
ठीक है? तो वो थियरी है। अब जो थियरी है वो ऐसे कुछ नहीं होती है। जो थियरी है वो ऐसी होनी चाहिए कि उससे कुछ अनुमान आए कि आगे क्या होने वाला है। ठीक है?
हुँ।
आगे क्या होने वाला है उसकी कोई भविष्यवाणी आए ताकि हम अभी आगे चलकर वो माप सकें और फिर हम पता कर पाएँ ये थियरी सही है या गलत है।
हम्म। हम्म, हम्म।
हुँ।
तो प्रेडिक्टेबिलिटी से फॉल्सिफाइबिलिटी आ गई।
उसके बारे में। बिल्कुल, बहुत बढ़िया।
हम्म, हम्म।
हाँ, तो ये फ़ॉल्सिफ़ायबिलिटी यानी कि विज्ञान में कुछ भी हो, ऐसा संभव होना चाहिए कि उसकी आलोचना कर पाएँ।
हम्म, हम्म।
तो अब इसमें अनुमान आया और कई बार ऐसा हुआ है कि लोगों ने कुछ थियरी रखी है वैज्ञानिकों ने और थियरी इस हिसाब से रखी है कि तब तक जो पता था, थियरी उस सब वो सबको समझा सकती थी।
हाँ, हम्म।
पर फिर वो थियरी से कुछ अनुमान आए, जैसे कि ब्रह्मांड का क्या कैसे विकास होता है, उसके लिए पहले एक थियरी थी स्टेडी स्टेट थियरी करके।
हुँ।
हम्म, हम्म।
तो अब उससे कुछ-कुछ अनुमान थे और आगे चलकर वैज्ञानिकों ने उस अनुमान से जो भी आता है वो मापा और पता चला कि नहीं, ये थियरी तो सही नहीं है। और उससे अब
हम्म।
हुँ।
बिग बैंग थियरी आई और अब सब लोग बिग बैंग थियरी मानते हैं।
हम्म।
पर ये भी बहुत ज़रूरी बात है कि मानते हैं उसका मतलब ये नहीं कि ऐसा है कि सच ही है और और कुछ नहीं हो सकता।
हाँ। हम्म।
बार-बार हम अलग-अलग चीज़ें मापते रहते हैं और देखने की कोशिश करते हैं कि कहाँ ये थियरी टूटती है।
हुँ।
हम्म।
हुँ।
बिल्कुल। तो वही वो ये वो स, सत्य है, परम सत्य है, वो कोई कहीं नहीं कह सकता, लेकिन वो उ-, असत्य है अभी तक किसी ने साबित नहीं किया है, तो हम लोग मान के चल रहे हैं कि वो शायद that's the best we know.
हुँ।
जी, और उस पे ब काफ़ी भरोसा है क्योंकि बहुत सारी चीज़ें जो मापी गई हैं, बहुत सारे जो प्रयोग के नतीजे हैं, ये थियरी उन सबको समझा सकती है।
हुँ।
हम्म।
इसलिए उस पे हमें काफ़ी भरोसा है।
हम्म।
हुँ।
पर पर हाँ पर हाँ, परम सत्य नहीं है।
हाँ।
हुँ। और और इसमें ये एग्ज़ाम्पल अच्छा दिया निहार, क्योंकि अब जैसे ये अ, ब्रह्मांड का एग्ज़ाम्पल है और इसी तरह से हमारी सोसाइटी में भी एग्ज़ाम्पल होते हैं, हम हर चीज़ का प्रयोग नहीं बना पाते ना।
ठीक है।
जी।
तो हमको कभी-कभी बस ऑब्जर्वेशंस मिलते हैं। हम जैसे कोई चीज़ का, जैसे जो मैंने एग्ज़ाम्पल दिया कि भाई सामने का घर कितना दूर है, हम इंच टेप लेके नाप सकते हैं। अब भाई ब्रह्मांड में तो हम इंच टेप लेके नहीं जा सकते एक जगह से दूसरी जगह,
हम्म।
जी, हाँ।
तो हमको अनुमान लगाने पड़ते हैं। या फिर काफी लोग ये सोशल साइंसेस की भी बात करते हैं, वो भी एक चीज होती है, पर आप नहीं देख सकते उसमें वो साइंस वाले, कभी-कभी सवाल में साइंस नहीं होती क्योंकि आप नहीं देख सकते एक्सपेरिमेंट करके, या फिर ऐसा नहीं बोल सकते कि ये अगर ऐसा होगा तो हमेशा ही ऐसा होगा।
हम्म।
जी।
हम्म।
जी, बिल्कुल, बहुत बढ़िया। और जो आप सामान्य बात करें तो एक और है कि जैसे हम सामान्य बोलचाल में ये शब्द थियरी और हाइपोथेसिस कई बार उपयोग करते हैं। पर
हम्म।
हम्म।
जो उसका मतलब सामान्य बोलचाल में होता है और जो विज्ञान में उसका मतलब होता है वो काफ़ी अलग होता है। और कई बार हमने देखा है कि सोशल मीडिया पे वगैरह कि ये 2 चीज़ों ये उ- इन इन शब्दों का जो उपयोग है विज्ञान में या सामान्य बोलचाल में, ये इन दोनों का मिश्रण हो जाता है।
हम्म।
हम्म।
तो एक उदाहरण पे उदाहरण है कि अभी india और साउथ अफ्रीका की टेस्ट सीरीज़ हुई, ठीक है?
हम्म।
क्रिकेट क्रिकेट मैच हुए, उसमें हम नहीं जीत पाए। तो अब मैं कहूँगा कि मेरी थियरी है कि कप्तान केएल राहुल और कोच राहुल द्रविड़ दोनों नए थे, इसलिए हम हार गए।
हम्म। या दोनों का नाम राहुल था इसलिए हार गए।
हाँ, हाँ, चलिए वो आपका थियरी है या कहेंगे कि वो आपका हाइपोथेसिस है, है ना?
हाँ। हम्म।
तो पर ये हम बोलचाल में इसको थियरी या हाइपोथेसिस कहते हैं, पर अगर विज्ञान के बारे में बात करें तो ये थियरी या हाइपोथेसिस नहीं हुआ, क्योंकि
हुँ।
हम्म।
हुँ।
ये ऐसा प्रयोग नहीं है हमारे पास जो इसको नकार पाए। तो ये दोनों चीज़ें अलग करना काफ़ी ज़रूरी है।
हम्म, हम्म।
हुँ।
ठीक है, कई बार ऐसे बात हाँ, कई बार ऐसे बात होती है कि एवोल्यूशन के बारे में, है ना?
तो, अ, हम्म, बोलिए। हम्म।
तो लोग कहते हैं कि अरे एवोल्यूशन तो बस एक थियरी है। पर विज्ञान में जब आप थियरी कहते हैं तो उसका बहुत ही गहरा मतलब होता है, बस एक थियरी नहीं है।
हम्म।
हुँ।
हम्म।
<laughs> ठीक, ठीक।
<laughs> थियरी मतलब तो वो हाइपोथेसिस हो के, अ, उसको हम लोग अभी तक नकार नहीं पाए हैं, तभी उसे थियरी कह रहे हैं ना।
हाँ, और और बहुत सारा वो समझा पाया है अभी तक।
हम्म, हम्म, बिल्कुल, बिल्कुल।
हुँ, हुँ, हुँ।
हम्म, तो, अ, हम्म, हम्म,
ये अटकलें नहीं है, जैसे जैसे आम भाषा में बोले ये अटकलें नहीं है। ये थ्योरी मतलब जब साइंस की थ्योरी होती है तो एक ठोस थ्योरी है जिसको बड़े लोगों ने ध्वस्त करने की कोशिश की है और वो फिर भी सौ सैकड़ों साल से खड़ी हुई है।
हम्म,
जी, जी, एकदम बढ़िया।
हम्म, हम्म, हम्म।
हाँ।
हाँ। हाँ।
हाँ, तो इससे साइंस, सोशल साइंस में थोड़ा सा भटक जाते हैं यहाँ पर, क्योंकि सोशल साइंसेस में जैसा कि हम लोग बात कर रहे थे, एक्सपेरिमेंट्स तो नहीं बन सकते, कुछ बन सकते हैं, जैसे अभी आरसीटी रेवोल्यूशन तो काफी चला है सोशल साइंसेस में, हम लोगों ने इसके ऊपर एपिसोड भी किया है कि कोशिश की, की है लोगों ने, जैसे कि अगर पता करना है कि एजुकेशन से लाइफ आउटकम्स बदलते हैं कि नहीं, लोगों की जिंदगी बदल संवरती है कि नहीं शिक्षा से, तो उसके लिए एक्सपेरिमेंट किया जा सकता है। तो कंट्रोल ग्रुप होता है और एक रैंड प्लेसिबो, मतलब जो लोगों ने नहीं शिक्षा प्राप्त की है वगैरह वगैरह, एक्सपेरिमेंट हम लोगों ने किया है इस पर एपिसोड, हम पता कर सकते हैं। लेकिन हर बार आप एक्सपेरिमेंट नहीं कर सकते, पर फिर भी एक्सपेरिमेंट करना क्या जरूरी है?
जी।
क्या हम लोग डेटा वगैरह से पता कर सकते हैं? अ, क्या कि हमें खुद से एक प्रयोग करना जरूरी है?
जी, जी, जो अगर ऐसा रैंडमाइज़्ड कंट्रोल ट्रायल कर पाएँ, तो वो कहते हैं गोल्ड स्टैंडर्ड है, वो सबसे बढ़िया है।
हम्म।
पर कई बार नहीं कर पाते जैसे आप कहते हैं और ऐसा बहुत हुआ है जैसे कि अ, बहुत साल बहुत सालों तक ये चर्चा रही है कि सिगरेट पीने से कोई शरीर में समस्याएँ होती है या नहीं, है ना?
हम्म।
तो उसका अब आप रैंडमाइज़्ड कंट्रोल ट्रायल नहीं कर सकते कि आपको ज़बरदस्ती आधे लोगों को पकड़ के सिगरेट पियो, तो ऐसा तो ज़बरदस्ती नहीं कर सकते, है ना?
हाँ, हाँ, हाँ।
हुँ।
हम्म।
तो उसके लिए क्या करते हैं कि वो ऑब्जर्वेशनल स्टडीज़ करते हैं, कि हमें ऑब्जर्वेशनल स्टडीज़ मतलब ये डेटा है और इसमें ऐसा लग रहा है कि हाँ, सिगरेट पीने से लंग कैंसर होता है, पर फिर और क्या-क्या कन्फाउंडिंग फैक्टर्स हो सकते हैं वो देखेंगे।
हम्म।
कन्फाउंडिंग फैक्टर मतलब कि और क्या ऐसा है जो ये लंग कैंसर समझा सकता है, सिगरेट नहीं और कुछ।
हम्म, हम्म। हम्म। हम्म।
अ, जैसे कि मान लो कि जो सिगरेट पीते हैं उनकी शायद कोई और भी आदत होगी और उसकी वजह से लंग कैंसर होता होगा।
हम्म।
तो सिगरेट से लंग कैंसर नहीं हुआ, पर वो दूसरी आदत से लंग कैंसर हुआ, है ना?
हम्म।
तो ऐसा कोशिश करते हैं कि ऐसा जो भी कन्फाउंडिंग फैक्टर है वो पता कर पाए और फिर उसको हटा पाए डेटा से, और फिर उससे अ, कोई नतीजा लाने की कोशिश करते हैं।
हम्म। हम्म।
तो ये ऑब्जर्वेशनल स्टडीज काफी करते हैं, पर हाँ ये गोल्ड स्टैंडर्ड नहीं है। तो हमें इतना विश्वास नहीं रहता ऑब्जर्वेशनल स्टडीज पे, और इसीलिए वैज्ञानिक ये भी बहुत कोशिश करते हैं कि ऑब्जर्वेशनल स्टडीज को तोड़ने की, कि पता करने की कि और क्या कन्फाउंडिंग फैक्टर हो सकते हैं जिसकी वजह से ये सिगरेट से लंग कैंसर का जो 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 लिंक मिला है वो उसकी वजह से ना हो, कोई और हो।
हम्म। हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल, ठीक है, समझ में आ गया। तो अब ये आप विज्ञान और अविज्ञान के बारे में बात कर रहे थे और आपने समझाया प्रेडिक्टेबिलिटी और फॉल्सिफाइबिलिटी, बाकी और कौन सी चीज?
हाँ। हाँ, तो एक और है कि जब आप प्रयोग करते हैं तभी आपने प्रयोग किया, मान लो कि प्रयोग सही से किया है, तो उसके बाद प्रयोग से कुछ आंकड़े आए और फिर वो आंकड़ों से आपको नतीजा लाना है।
हम्म।
तो ये प्रयोग के बाद का जो भाग है उसमें आपको ठीक से चीजें करनी है, तो उसको कहते हैं फेयरनेस।
हम्म।
हाँ, ठीक से चीजें मतलब क्या, जैसे कि अब मुझे आ, साबित करना है, मान लो मेरे दिमाग में ऐसा है कि मुझे साबित करना है कि सिगरेट से लंग कैंसर होता है,
हम्म।
तो मेरा जो आंकड़े आए उसमें से शायद मैं ऐसा कर सकता हूँ कि थोड़े कुछ जो कुछ सब्जेक्ट के जो सैंपल हैं वो मैं बोल सकता हूँ कि ना ये ठीक नहीं लग रहा है, चलो निकाल देते हैं, ताकि बाकी से ऐसा दिख जाए कि हाँ इससे लंग कैंसर होता है,
हम्म, हाँ, हम्म। हम्म। हम्म, अच्छी सी लाइन बन जाएगी, हम्म, हाँ।
मस्त लाइन बन जाएगी और मुझे जैसा चाहिए था वैसा आ गया।
हम्म। हम्म।
तो ऐसा नहीं कर सकते हैं। तो फेयरनेस मतलब ये बहुत ही जरूरी है कि किस तरह से आप उसको एनालिसिस करते हो।
हम्म।
अम, तो उसके लिए अ, विज्ञान में काफी सारी चीजें अभी हो रही है, जैसे कि अ, एक एक ये बहुत बढ़िया चीज हो रही है कि पहले क्या होता था कि जो वैज्ञानिक है वो हाइपोथेसिस बनाएंगे और उसके बाद प्रयोग करेंगे, आंकड़े आएंगे, एनालिसिस किया, ठीक है उन्होंने, और फिर कुछ नतीजा आया। अब ये पूरा सब एक बना के लिखेंगे वो। हाँ, और अब अ, विज्ञान में क्या होता है कि रिसर्च पेपर जो है वो कोई और वैज्ञानिक देखते हैं और उसकी आलोचना करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। और इसके बारे में बाद में बात कर सकते हैं, इसे पीयर रिव्यू कहते हैं।
हम्म।
तो अब इसमें सब कुछ-कुछ परेशानी होती थी, क्योंकि जब उन्होंने सब प्रयोग किया और उसके बाद जो आंकड़े आए, अब वो निर्णय ले सकते हैं वैज्ञानिक कि कैसे उसको तोड़ना मरोड़ना है उन आंकड़ों को, ताकि उनको जो नतीजा चाहिए वो मिले।
हम्म।
पर अब ऐसा हुआ है कि बहुत सारे विज्ञान के क्षेत्रों में कि आप अपना हाइपोथेसिस बनाओ और आप पूरा लिख लो कि कैसे प्रयोग करेंगे और उसके बाद एनालिसिस क्या करेंगे, ये सब लिखो आप अपना प्रयोग करने से पहले, एक्सपेरिमेंट से पहले वो लिख
हम्म।
हम्म।
के इंटरनेट पे कुछ वेबसाइट्स हैं जैसे ओपन साइंस फाउंडेशन, वहां पे आप डाल दो। तो अब पत्थर की लकीर बन गई कि आपको क्या करना है।
हम्म। हम्म।
हम्म।
उसके बाद
बेसिकली ज-, जवाब देख के आप सवाल मत बदल दो बाद में।
एकदम बढ़िया, एकदम बढ़िया। जवाब देख के सवाल मत बदलो, जवाब देख के आप एनालिसिस मत बदलो, है ना।
हम्म।
तो ये पूरा डाल दिया, आप पत्थर की लकीर बन गई, अब आप जाके प्रयोग करो।
हम्म।
हम्म।
तो उसके बाद लिखो और फिर पीयर रिव्यू के लिए भेजो।
हम्म।
तो ये एक अलग तरीका जो आया है वो आ, ऐसी गड़बड़े रोकने के लिए है, जहाँ पे जैसे सौरभ ने कहा जवाब देके सवाल बदल दिया या एनालिसिस बदल दिया।
हम्म।
हम्म, हम्म, हम्म।
अम, और एक हाँ।
तो इससे, इससे ये भी पता चल रहा है ना निहार कि ऐसा ये जो वैज्ञानिक तरीका है ये भी हम समय के साथ और पुख्ता कर रहे हैं। मतलब ये नहीं है कि कोई एकदम पत्थर की लकीर है, हमको दिख रहा है कि कुछ चीजें तो एकदम ठीक दिखती हैं, पर हम ये तरीका ऐसी चीजों के लिए यूज कर रहे हैं जहां पे ये तरीका भी थोड़ा, आई मीन, हम उसकी हदें ढूंढ रहे हैं बेसिकली कि कहाँ तक जा सकता है।
हम्म।
जी जी बिल्कुल।
हम्म।
तो विज्ञान का ही एक भाग है जिसको कहते हैं मेटा रिसर्च, जो कि विज्ञान पे विज्ञान करते हैं।
अच्छा।
तो मेरा भी थोड़ा विज्ञान उसी पे है, मेरा, मेरा संशोधन उसी पे है, विज्ञान पे विज्ञान करना, कि जो हम साइंटिफिक प्रोसेस है उसमें क्या खामियां हैं, क्या गड़बड़ है, उनको पता करना और फिर उनको कैसे ठीक करें, वो करना।
हम्म। हम्म, हम्म।
तो ये काफी सारे लोग उसी पे काम करते हैं। तो हाँ, विज्ञान में ये एक बहुत अच्छी बात है कि हम बार-बार हम खुद पे झांकते रहते हैं और पता करने की कोशिश करते रहते हैं कि क्या गड़बड़ हो सकती है, क्या गड़बड़ है।
हम्म।
खुद की आलोचना जितनी हो सके उतनी करते हैं और फिर उसे ठीक करने की कोशिश करते हैं।
हम्म। हम्म।
हम्म, हुँ, हुँ।
हम्म।
बहुत बढ़िया।
ठीक है, तो अ, और कोई इसमें बचा है?
हुँ।
वेरिफाइएबिलिटी, ये भी शब्द मैंने सुना है।
जी। जी, वेरिफाइएबिलिटी। तो वेरिफाइएबिलिटी मतलब कि मान लो अगर किसी वैज्ञानिक ने कोई प्रयोग किया, ठीक है? हाइपोथेसिस था, प्रयोग किया, तो अब उस वैज्ञानिक को उनका हाइपोथेसिस, पूरा प्रयोग अच्छे से लिखना है कि क्या-क्या किया, एकदम ढंग से लिखना है और फिर आंकड़े आए, उसका एनालिसिस कैसे किया, वो भी पूरा ढंग से विस्तार से लिखना है और फिर उसका रिसर्च पेपर बनाते हैं।
हम्म।
तो ये सब अच्छे से विस्तार से इसीलिए लिखना है ताकि अगर कोई और वैज्ञानिक कहीं और है, उनको वही का वही प्रयोग फिर से करना है, तो वो ये देखकर कर पाएँ, वैसा का वैसा प्रयोग ही कर पाएँ।
हम्म। हम्म।
और ये बहुत ही ज़रूरी है अ, विज्ञान को मजबूत बनाने के लिए। तो ऐसे कई सारे ऐसे मामले आए हैं जब किसी वैज्ञानिक ने कोई हाइपोथेसिस था, प्रयोग किया और फिर उसका कुछ नतीजा आया।
हम्म।
और उसके बाद वैसा ही प्रयोग और बहुत सारे वैज्ञानिकों ने करने की कोशिश की और उसका नतीजा विपरीत आया।
हम्म।
हुँ।
है ना? तो ये वेरिफाइएबिलिटी है, इसकी वजह से दूसरे लोग भी ये ऐसा ही कर पाए और फिर पता चला कि पहले में कुछ गड़बड़ थी। अ, आपको एक उदाहरण देता हूँ। अ, तो कुछ साल पहले, करीब 8 या 10 साल पहले अ, एक विज्ञान हुआ था। अ, एक तो उसमें सवाल ये था कि अगर मान लो मैं आपसे कोई सवाल पूछूँ, जिसका जवाब मुझे नहीं पता, ठीक है? तो मुझे सच जानना है आपसे। आप तो अगर मैं सवाल पूछने से पहले अगर आपको कागज़ पे ये लिख के दूँ कि हाँ, मैं सब सच कहूँगा और आपसे उस पर हस्ताक्षर करवाऊँ तो क्या ज़्यादा संभावना है कि आप सच कहेंगे?
हम्म। हम्म।
है ना?
हम्म।
हुँ।
ये सवाल था। और ये
हम्म।
हुँ।
सवाल क्यों आया? क्योंकि यहाँ पे जो कार की इंश्योरेंस कंपनी है वो ग्राहक से हर साल पूछते हैं कि आपकी गाड़ी कितनी मील चली है।
हम्म। हम्म, हम्म।
हुँ।
और जितनी ज़्यादा मील चली है उतना ज़्यादा इंश्योरेंस का प्रीमियम होगा। ग्राहक को ज़्यादा पैसा देना पड़ेगा, ठीक है?
हम्म।
तो अगर मैं ग्राहक हूँ, तो मुझे पता है कि वो इंश्योरेंस कंपनी वाले आके मेरी गाड़ी में नहीं देख सकते कि कितनी मील चली है।
हम्म।
तो अब मुझे इंसेंटिव है कि मैं थोड़ा कम बताऊँ, अगर 5000 चली है तो मैं 4000 बताऊँ, है ना?
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
हुँ।
तो इंश्योरेंस कंपनीज़ को ये करना था कि कैसे ज़्यादा सच पता चले।
हम्म।
ठीक है? तो कुछ वैज्ञानिक थे, उन्होंने ये प्रयोग किया कि रैंडमाइज़्ड कंट्रोल ट्रायल किया कि मील पूछने से पहले ऐसा हस्ताक्षर लो या नहीं लो कि मैं सच बोलने वाला हूँ।
हम्म। हम्म। हम्म।
ठीक है? तो उन्होंने ये पूरा प्रयोग किया और फिर कुछ आंकड़े आए और आंकड़े से उन्होंने बताया कि हाँ, सच में काफ़ी फ़र्क है।
हम्म।
तो नल हाइपोथेसिस को रिजेक्ट किया और बताया कि
हम्म। हम्म।
हुँ।
सच में काफ़ी फ़र्क है।
और ये बाद में अगर चाहिए तो बात कर सकते हैं कि उन्होंने कैसे ये सब किया।
हुँ।
हुँ।
पर फिर उसके बाद ये तो बहुत बढ़िया बात हो गई और काफ़ी सारे कंपनीज़ ने सोचा कि अरे हम अपनी नीतियों में ऐसा करते हैं।
हुँ।
अ, ये जो अमेरिका की सरकार है उन्होंने भी कहा कि हाँ, ये तो बहुत बढ़िया नीति है, चलो हम भी अ, ऐसा करवाते हैं किसी चीज़ों में।
हुँ।
पर उसके बाद कुछ 6 और वैज्ञानिक थे दूसरी-दूसरी जगहों पे, उन्होंने यही का यही प्रयोग करने की कोशिश की फिर से।
हुँ। हाँ, हुँ।
और वेरिफाइएबिलिटी की वजह से पूरा लिखा हुआ था। तो उन्होंने वही का वही प्रयोग करने की कोशिश की, कर पाए और सबको ऐसा अ, पता चला कि कोई फ़र्क नहीं है।
हुँ। हुँ, हुँ।
ठीक है, ऐसा हस्ताक्षर दो या नहीं दो उसमें कोई फ़र्क नहीं है।
हुँ।
तो अब वेरिफाइएबिलिटी की वजह से पता चला कि जो पहला एक्सपेरिमेंट था, वो सही नहीं था।
हुँ,
ठीक है?
हुँ।
हुँ।
और वैसे उसके बाद अ, उसके बाद भी काफ़ी दिलचस्प कहानी है कि उन्होंने ये भी पता किया लोगों ने कि ये क्या गड़बड़ थी और वो भी बहुत
हुँ। हाँ।
अच्छ
दिलचस्प कहानी है कि हमारे जो सीआईडी के एसीपी प्रद्युमन है, वो भी खुश हो जाएँगे।
बोलो, बोलो, बोलो फिर।
अच्छा।
तो क्या किया हाँ, तो क्या किया कि अब ये जो दूसरे सब वैज्ञानिक हैं, उन्होंने पहले वैज्ञानिक को बोला कि अरे आपका जो डेटा है, वो पूरा का पूरा डेटा बाहर कीजिए, ठीक है?
गुत्थी सुलझाओ। हुँ। हुँ।
हुँ।
दिखाइए कि क्या था क्योंकि इतना इतना फ़र्क है ना आपके प्रयोग में और हम सबके जो नतीजे हैं उसमें। तो
हुँ।
हुँ।
उन्होंने डेटा बाहर किया, तो वो डेटा एक माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल की फ़ाइल थी, ठीक है?
हुँ।
अब लोगों ने देखा कि ये माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल की फ़ाइल में जो हर एक व्यक्ति का डेटा है, वो या तो एक कैलिब्री फ़ॉन्ट में है या तो कैम्ब्रिया फ़ॉन्ट में है।
हुँ। हुँ।
ठीक है? उन्होंने 2 फ़ॉन्ट देखी, अलग-अलग फ़ॉन्ट्स की थी।
ठीक है।
फिर उन्होंने देखा कि जो कैम्ब्रिया फ़ॉन्ट में है, उसमें कुछ अजीब-सी चीज़ें थी।
हुँ।
क्या अजीब-सी चीज़ है? तो पहली ये चीज़ थी कि मान लो अ, आपका सही में अ, 12,445 मील चली है आपकी गाड़ी, ठीक है?
हुँ।
हुँ।
तो अगर आपको लिखना है तो सामान्य तौर पे क्या करते हैं हम राउंड करते हैं, है ना?
हुँ।
हुँ।
12,445 की जगह 12,440 या 12,400 या 12,000 लिखेंगे।
हुँ। हुँ।
है ना?
हुँ,
तो
बिल्कुल।
हुँ।
बहुत सारे ऐसे प्रयोग हुए हैं जिसमें देखा है कि इंसान सामान्य तौर पे राउंड करते हैं, तो बहुत सारे राउंडेड नंबर्स होते हैं।
हुँ।
तो जो एक फ़ॉन्ट था उसमें ऐसा था कि काफ़ी सारे राउंडेड नंबर्स थे और जो दूसरा फ़ॉन्ट था, उसमें ऐसे बिल्कुल राउंडिंग नहीं था।
हुँ। अच्छा, हुँ, हुँ।
ठीक है? वो एक देखा। फिर दूसरा क्या देखा? तो उन्होंने ये देखा कि जो दूसरा जो फ़ॉन्ट था, उसमें जो मील बताए थे, हाँ, उसका जो डिस्ट्रीब्यूशन है, वो ऐसा था कि जितने लोगों ने 0 और 1000 के बीच में आँकड़ा बताया था, उतने ही लोगों ने 1000 और 2000 के बीच में आँकड़ा बताया था, उतने ही लोगों ने 2000 से 3000 के बीच में आँकड़ा बताया था वगैरह-वगैरह।
हुँ। हुँ।
उतने ही लोगों ने 49,000 से 50,000 के बीच में आँकड़ा बताया था और फिर 50,000 के बाद कोई भी नहीं था।
हाँ। अच्छा, हुँ।
ओके।
हुँ।
हम्म।
तो ये तो बहुत ही अजीब-सा है, बहुत ही अजीब-सा है क्योंकि सामान्य तौर पे ऐसा नहीं होता है।
बिल्कुल अजीब। हाँ।
तो उन्होंने
हाँ।
हुँ।
बहुत सारे और जो जो अम अम, आरटीओ वगैरह के जो आंकड़े हैं वो देखे कि सामान्य तौर पे जितना मील चला वो ऐसा तो कभी नहीं होता है।
हम्म।
हुँ।
तो उससे उन्होंने पता किया कि लग रहा है कि ये जो दूसरे फ़ॉन्ट का पूरा का पूरा डेटा है वो नकली बनाया गया है और जो मील जो लिखा है ना
हम्म।
हुँ।
वो 0 से 50,000 के बीच में कंप्यूटर से एकदम बस कोई रैंडम नंबर चुना गया है।
हम्म।
जनरेट कर दिया।
जनरेट कर और ऐसे
हुँ।
हम्म।
पूरा डेटा ही नकली है।
हम्म।
तो ऐसे उनको पता चला और फिर उसके बाद हाँ, वो पेपर अभी रिट्रैक्ट हो गया वगैरह-वगैरह।
हम्म। हम्म।
हुँ, हुँ।
<laughs> वाह!
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
क्या ज़बरदस्त कहानी है। हाँ, तो य
हाँ।
हाँ।
और अ, निहार एक तो ये भी है कि जैसे साइकोलॉजी है अ, मनोवैज्ञानिक स्टडीज़ में काफ़ी बार ये इशू आता है, वेरिफाइबिलिटी एक अ, ऐसी चीज़ है जहाँ पर कई बार ऐसे साइकोलॉजिकल स्टडीज़ हुए हैं जो कि अगर किसी और कॉन्टेक्स्ट में किए जाए या कोई और रिपीट करे तो वो अ, सेम रिजल्ट या निष्कर्ष नहीं आते। तो शायद ये वेरिफाइबिलिटी के ब- अ, दम पर ही अब और इम्प्रूव हो रहा है साइकोलॉजी भी।
जी। जी, जी। ब एक बिल्कुल सही। इसीलिए वो जो प्रयोग करते हैं, उसमें कि क्या कॉन्टेक्स्ट है, जब लिखते हैं प्रयोग, वो क्या कॉन्टेक्स्ट है वो भी अच्छे से बताना चाहिए। तो एक उदाहरण है कि काफ़ी साल पहले अ, ज़्यादातर तभी संशोधन से यूरोप और अमेरिका में होता था ना, तो तभी साइकोलॉजी में बहुत सारे जो संशोधन था, उसमें जो सब्जेक्ट थे, वो अमेरिका और यूरोप के जो अ, यूनिवर्सिटी के विद्यार्थी थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
ठीक है? तो
अच्छा।
हम्म।
वो एकदम ख़ास तरह के थे कि यूनिवर्सिटी के विद्यार्थी जो जो वेस्टर्न देशों से है वगैरह। और उसके बाद वैसे ही स्टडीज़ एशिया में करने की कोशिश की, तो बहुत सारों में पूरे विपरीत नतीजे आए।
हम्म।
हुँ।
तो अब कहते हैं कि जो पहले जो जो स्टडीज़ थी उनको वियर्ड स्टडीज़ कहते हैं, वियर्ड वेल्दी एजुकेटेड ऐसा-ऐसा कोई फुल फॉर्म है,
हम्म।
हुँ, हुँ।
कि ऐसे लोगों पे किया गया था। तो
हम्म।
हुँ।
पर बात अच्छी ये थी कि जब भी वो पहले प्रयोग थे तभी उसमें स्पष्ट तरीके से अ, लिखा गया था कि उन्होंने किन अ, सब्जेक्ट्स पे ये अ, संशोधन किया है, कौन सब्जेक्ट्स थे, जैसे कि ये यूनिवर्सिटी के ऐसे थे वगैरह। तो उससे अभी हमें पता चलता है कि हाँ, जो नतीजे हैं वो शायद यूरोप और अमेरिका के यूनिवर्सिटी के विद्यार्थियों पे ये काम करता है। पर अगर आप india में जाओ, एशिया, चाइना, जापान कहीं और जाओ, तो शायद नहीं करेगा।
हम्म।
तो हाँ, जैसे आपने कहा कॉन्टेक्स्ट बहुत ज़रूरी है और वेरिफाइबिलिटी के लिए कॉन्टेक्स्ट लिखना भी बहुत ज़रूरी है।
हम्म। हम्म।
हम्म।
जैसे काफी फेमस है ना, जैसे वो स्टैनफोर्ड प्रिजन एक्सपेरिमेंट था, अब कितना वो
जी।
हम्म।
प्रूव हो गया है कि गलत है, लेकिन अब लेकिन इतने वो पॉपुलर है कि लोग अभी भी सच मानते हैं क्योंकि इतने सालों तक उसको सच माना गया।
जी।
और एशिया क्या वो यूएस के अंदर में भी दोबारा से कोई रिजल्ट दोबारा से मैच नहीं कर पाए, और अब तो उसमें बहुत रिसर्च हो चुकी है कि उस एक्सपेरिमेंट में कि आप एक्सपेरिमेंट को कैसे खराब कर सकते हैं।
हम्म। हम्म।
जी, जी और उस पे पिक्चर भी बन चुकी है, स्टैनफोर्ड प्रिज़न
हम्म।
हाँ।
एक्सपेरिमेंट पे अगर आपने देखी है तो।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। तो इस तरह से बहुत सारे फेमस एक्सपेरिमेंट्स हैं जो कि वेरीफाइबिलिटी में पकड़े जा रहे हैं अब <laughs> कि भाई, क्योंकि हम भी शायद
जी।
हम्म।
कुछ चीजें मानना चाहते हैं, अगर हमको लगता है ये ऐसा है तो। इसमें निहार तुमको क्या लगता है सोशल साइंस को के बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है? उसको वो साइंस की हद ढूंढ रहा है या थोड़ा साइंस शब्द का को हमने खींच तान के यूज कर लिया है?
नहीं अ, मेरे ख़्याल से वो भी अ, साइंस ही कह सकते हैं अगर वो ठीक से Scientific Method उपयोग कर रहे हैं तब, है ना? जैसे कि हमने पहले बात किया कि काफ़ी सारे स्टडीज़ होते हैं जो ऑब्जर्वेशनल स्टडीज़ करने पड़ते हैं।
हम्म।
अ, रैंडमाइज़्ड कंट्रोल ट्रायल नहीं कर पाते, पर उसमें भी
हम्म।
हम्म।
जब आप पेपर लिखते हो, तो एकदम स्पष्ट तरह से लिखिए कि क्या-क्या आपने असम्पशन्स हैं। है ना?
हम्म, हम्म।
जिसमें ये चलता है। तो असम्पशन्स होते हैं कि जैसे कि कहते हैं कि हमने ये, ये, ये कन्फाउंडर निकालने के प्रयत्न किया है और फिर असम्पशन है कि अगर कोई और कन्फाउंडर नहीं है
हम्म। हम्म। हम्म।
हम्म।
तो हमारा नतीजा मान्य है।
हम्म।
हम्म, हम्म, हम्म।
है ना? तो इस तरह से अब हम करते हैं और वो भी ठीक है मतलब कई बार नहीं कर सकते हैं।
हम्म, हम्म।
ठीक।
बिल्कुल। ठीक है, तो अब आगे बढ़ते हैं। आपने एक शब्द का प्रयोग किया पीयर रिव्यू, है ना? तो अ, ये क्या अदा क्या रोल अदा करता है पीयर रिव्यू इस पूरी प्रक्रिया में, वो थोड़ा समझाइए। और आपने तो इसके ऊपर बहुत पेपर भी लिखा है कि क्या-क्या प्रॉब्लम्स होते हैं इसमें, तो इसके बारे में थोड़ा समझाइए।
जी, जी।
तो पीयर रिव्यू कैसे बोल सकते हैं, सहयोगियों की आलोचना?
<laughs> बढ़िया है।
हाँ। हम्म, हम्म।
हाँ? हाँ।
हाँ जी, चलिए तो <chuckles> तो देखिए आप विज्ञान करते हैं तो उसमें हमने जैसे बात किया अ, बहुत 2 काफ़ी मुख्य चीज़ है।
हाँ। हम्म।
पहला कि आलोचना करते रहना, है ना? सवाल उठाते रहना और दूसरा कि जो ठीक से लिखा हुआ होना सब कुछ ठीक से अ, अच्छे से डॉक्यूमेंट करके रखना, है ना?
हम्म।
तो अब क्या होता है कि कभी-कभी इन दोनों में से कुछ किसी में भी गलतियाँ हो सकती हैं। ठीक है, अभी वैज्ञानिक भी इंसान है तो कुछ-कुछ गलतियाँ हो सकती हैं और कभी-कभी ऐसा भी होता है कि कुछ लोग जानबूझ के भी कुछ गड़बड़ करते हैं, ठीक है?
हम्म।
म मेरा मानना है कि बहुत कम लोग ऐसे जो जानबूझ के करते हैं पर होता है, इंसान है।
हम्म।
तो उसमें पीयर रिव्यू और थोड़ा मज़बूती देता है विज्ञान को इन परेशानियों के खिलाफ। तो क्या होता है पीयर रिव्यू? तब मान लीजिए आप एक वैज्ञानिक हैं, आपने कुछ रिसर्च किया, संशोधन किया और फिर उस पे आप पेपर लिखेंगे। तो रिसर्च पेपर में आप लिखेंगे कि आपका क्या सवाल था, फिर आप लिखेंगे कि ये सवाल क्यों ज़रूरी है, और फिर आप लिखेंगे कि आपका क्या हाइपोथेसिस था, क्या प्रयोग किया, क्या आंकड़े आए, क्या नतीजा। ठीक है, ये सब कुछ अच्छे से आप रिसर्च पेपर में लिखेंगे। अब वो रिसर्च पेपर आप किसी कॉन्फ्रेंस या जर्नल में भेजेंगे। तो कॉन्फ्रेंस या जर्नल जो है वो बस पेपर छापने के लिए होते हैं।
हम्म। हम्म।
और ये कॉन्फ्रेंस या जर्नल क्या करेंगे कि आपका रिसर्च पेपर लेंगे और फिर कोई और वैज्ञानिक होंगे, जैसे कि मान लो तीन वैज्ञानिक जो इस विषय पे काम करते होंगे या इस विषय के आसपास, उनको आपका पेपर भेजेंगे और फिर उस वैज्ञानिक को बोलेंगे कि ये रिसर्च पेपर पढ़ो और इसकी आलोचना करो, हाँ, इसमें क्या कुछ गड़बड़ है वो देखिए और बताइए। तब वो वैज्ञानिक ये करेंगे, कभी-कभी होता है कि हाँ वैज्ञानिकों को पता चला कि अरे ये सही नहीं है, है ना, तो फिर आ, वो पता चल गया हमें कि हाँ इसमें कुछ गड़बड़ थी। या तो वैज्ञानिक सब कहेंगे हाँ ये सही है, बढ़िया है। अगर सब अच्छा कहेंगे तो फिर ये पेपर छपेगा, ठीक है, और उसको कहते हैं published paper, peer reviewed published paper कहते हैं।
हम्म।
हुँ।
ये बस पीयर रिव्यू एक और तरीका है कि विज्ञान को कुछ भी गड़बड़ से बचाने का और भी मजबूत करने का।
हम्म।
हुँ, हुँ, हुँ। तो इसमें लेकिन कभी-कभी इस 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 प्रोसेस की भी आलोचना होती है ना निहार की क्योंकि आप ही के क्षेत्र के बाकी वैज्ञानिक हैं, तो अगर आप कोई ऐसी नई चीज़ बोल रहे हैं तो उनको कभी-कभी रहेगा कि इसको मत पब्लिश होने दो ना, या फिर ये तो ठीक हमें नहीं लग रहा क्योंकि उनकी उनकी खुद की इज़्ज़त उससे डूब रही होगी।
ठीक है। हम्म।
तो ये सब भी तो
जी।
या फिर वो उसका चाचा भतीजा होगा या मेरे दोस्त के डिपार्टमेंट से होगा तो मैं अच्छा रेटिंग दे दूँगा, फिर निहार अ, मेरा पेपर को अच्छे रेटिंग दे देगा, तो ऐसा भी हो सकता है।
एक हाँ। जी।
जी, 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 बिल्कुल। तो पीयर रिव्यू विज्ञान को मजबूत तो बनाता है, पर ये पीयर रिव्यू में भी परेशानियाँ तो होती हैं।
हुँ।
अभी आखिरकार फिर से हम इंसान हैं, तो कभी-कभी कुछ गलतियाँ होती हैं और कभी-कभी अ, कुछ लोग हैं जो जानबूझ के भी गलत करते हैं, है ना।
हुँ। हुँ।
जैसे कि अ, सौरभ ने कहा कि मान लो कोई और पेपर है जो मेरे विज्ञान के विपरीत है,
हुँ। हुँ।
तो मैं ज्यादा आलोचना करने की कोशिश करूंगा। हाँ, या ऐसा भी होता है जैसे प्रणय ने कहा, और ये अभी पिछले कुछ साल में काफी सारा ऐसा पता चला है कि कुछ लोग एक समूह बनाएंगे और अपने बीच में समझौता करेंगे कि हम सब एक दूसरे का पेपर रिव्यू करने की कोशिश करेंगे
हुँ।
हम्म।
और फिर एक्सेप्ट कर लेंगे उसको, बोलेंगे कि हाँ बहुत बढ़िया है, जो भी हो
हम्म।
हुँ।
बोलेंगे कि बहुत अच्छा है। और इसकी वजह से बहुत परेशानियां भी हुई हैं।
हुँ।
तो अभी हाल ही में कंप्यूटर आर्किटेक्चर करके एक विज्ञान का भाग है, उसमें यह हुआ था कि एक प्रोफेसर था उसने उसके विद्यार्थी को फ़ोर्स किया, ज़बरदस्ती उसको बोला कि तुम एक नकली पेपर लिखो।
हम्म।
ठीक है?
अच्छा।
तो ऐसा पेपर लिखा कि हमने कंप्यूटर आर्किटेक्चर में ये बनाया है, वो बनाया है और ये प्रयोग किया, वो प्रयोग किया, असली में कुछ नहीं था।
हुँ।
तो उसने ज़बरदस्ती लिखवाया वो विद्यार्थी से और फिर एक कॉन्फ्रेंस में भेजा। और फिर ये प्रोफ़ेसर ने अ, ऐसा किया कि उसके कुछ दोस्त हैं, वो ही उस पेपर को रिव्यू करें।
हम्म।
और फिर वो दोस्तों ने सबने एक्सेप्ट कर लिया कि हाँ, बहुत बढ़िया पेपर है, कर लो, बहुत महान है, कर लो।
हम्म।
हुँ।
और फिर पेपर छपने जा रहा था और फिर ये जो प्रोफ़ेसर है उसके विद्यार्थी को बोला कि अब तुमने ये जो सब लिखा था ना वो सच में करके दिखाओ, कि ऐसा सच में होना चाहिए।
हम्म। हम्म।
ठीक है?
हुँ।
तो विद्यार्थी ने कहा कि यार आपने तो इतना सारा बकवास किया है इसमें कि हमारे पास ये महान आर्किटेक्चर है, वो महान बनाया है, असली में ऐसा बनाना तो नामुमकिन है, कैसे बनाऊँ मैं?
हम्म।
हुँ। हुँ।
तो इससे इसके बाद बहुत ही दुखद घटना भी हुई कि वो विद्यार्थी ने आत्महत्या कर ली और
बाप रे!
अरे!
फिर उसके बाद इस पे बहुत बड़ी जाँच हुई अम, और फिर ये सब बहुत सारी गड़बड़ बाहर निकली।
हम्म। हम्म। हम्म।
हुँ, हुँ, हुँ।
अम, तो हाँ, कुछ लोग हैं जो ऐसा गलत भी करते हैं और विज्ञान में ये हम बहुत ध्यान देने की कोशिश करते हैं कि ऐसा ना हो।
हम्म।
तो मेरा खुद का काम और कुछ और लोगों का वैज्ञानिकों का काम ये भी है कि आजकल की आर्टिफ़िशियल इंटेलिजेंस के अ, स उसे उपयोग करके कैसे पता करना कि किसी रिव्यू में कुछ गड़बड़ है कि नहीं।
हम्म।
अच्छा।
हम्म।
है ना?
हम्म।
हुँ, हुँ, हुँ।
तो ये जैसे विज्ञान पे विज्ञान करना अभी काफ़ी लोग करते हैं क्योंकि विज्ञान के किसी भी भाग में गलतियाँ हो सकती हैं, जानबूझ के या गलती से और
हम्म।
हुँ।
उसको कैसे पता करना कि कुछ गड़बड़ है और फिर कैसे ठीक करना, उस पे काफ़ी काम है।
हम्म।
हुँ।
तो विज्ञान को ज़्यादा से ज़्यादा मज़बूत बनाते रहना है इन सब परेशानियों से।
हम्म। हम्म। अच्छा, तो निहार, पीयर रिव्यू में ऐसा क्यों है कि वो उसी डिपार्टमेंट के लोगों को सबमिट किया जाता है? तो अ, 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 लोगों को साइंस भी समझ में आना चाहिए उस फील्ड का, तो वो तो मैं समझ गया कि अ, अगर चार लोगों को भेजना है तो तीन ऐसे लोगों को भेजा जाए जो उस टाइम वो साइंस कर चुके हैं।
जी।
ए- एक और रिव्यूअर ऐसा हो सकता है जो शायद साइंस समझता है लेकिन उस फील्ड से बिल्कुल नाता नहीं रखता, तो ऐसा नहीं होता क्या? थोड़ा डाइवर्सिफिकेशन से बेहतर नहीं हो सकता क्या पीयर रिव्यू?
जी। जी, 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 बहुत अच्छी बात कही। पहले तो अ, उसी डिपार्टमेंट में लोगों को नहीं भेजते हैं, तो उसमें रखते हैं कॉन्फ्लिक्ट्स ऑफ इंटरेस्ट कि अगर मान लो मुझे पता है कि मैं और प्रणय एक ही यूनिवर्सिटी में काम कर रहे हैं, तो मेरा रिसर्च नहीं जाएगा।
हम्म। हाँ, नहीं नहीं, सॉरी, मैं मैं सेम डिपार्टमेंट नहीं, सेम फील्ड की बात कर रहा था मैं, मतलब जैसे अ, हाँ हाँ।
हाँ, उसी फ़ील्ड में, हाँ। हाँ, जी, जी। तो वो सही बात है और इसमें काफ़ी सारा बहुत एक्सपर्टीज़ पे होता है, कि काफ़ी सारा ऐसा जो विज्ञान होता है जिसमें जैसे कंप्यूटर साइंस में मान लो अब आर्टिफ़िशियल इंटेलिजेंस पे कुछ नया विज्ञान हुआ, ठीक है?
हम्म। हम्म।
तब वो बस समझने के लिए उसका बहुत ज़्यादा एक्सपर्टीज़ चाहिए।
हम्म।
अ, और उसमें इतना एक्सपर्टीज़ नहीं है तो आपको इतना पता ही नहीं चलेगा कि क्या हो रहा है। तो एकदम जनरल ऑडियंस के लिए नहीं होता।
हम्म।
कुछ जो ऐसे रिसर्च पेपर होते हैं, वो ज़्यादा जनरल ऑडियंस हो के लिए होते हैं। वो हाँ, जैसे आपने कहा ज़्यादा अ, ब्रॉड लोगों को जाएगा।
हम्म।
पर कई चीज़ों के लिए एकदम एक्सपर्टीज़ चाहिए जो इतना नहीं होती है। अ, और फिर इसमें कॉन्फ्लिक्ट्स ऑफ इंटरेस्ट का काफ़ी उपयोग होता है, जैसे कि कुछ भी पता चला कि कोई भी कारण से कुछ 2 लोगों का कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट हो सकता है, तो बहुत ध्यान रखते हैं कि उसको ना जाए।
हम्म। हम्म, हम्म, ठीक है। और, अ, अ, निहार, आपने जो पेपर लिखा था उसमें आप कह रहे थे कि कैसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से इसे बेहतर कर सकते हैं, तो इसे, अ, मोटे तौर पे समझा सकते हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कैसे मदद कर सकता है इसमें?
जी, जी। तो अ, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इसमें कई तरह से उपयोग हो रहा है। अ, पहला तरह ये है कि बस चुनने में कि कौन से रिव्यूअर को इस कौन से रिव्यूअर को ये पेपर भेजा जाए। तो ये काफ़ी उपयोग हो रहा है कि देखिए, अब हज़ारों वैज्ञानिक हैं, ठीक है?
अच्छा। हम्म। हम्म।
अब मैं कॉन्फ्रेंस चला रहा हूँ, ये कॉन्फ्रेंस में हज़ार या 10,000 पेपर आए, लोगों ने हज़ार या 10,000 पेपर इतना भेजे।
हम्म।
तब मैं खुद बैठ के ये हज़ारों पेपरों के लिए रिव्यूअर तो नहीं ढूँढ सकता।
हम्म।
तो अब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का उपयोग होता है, तो उसमें जो हर एक दूसरे वैज्ञानिक हैं, उनका जो पिछला जो भी संशोधन है वो और ये सबमिट किया हुआ जो पेपर है वो, उन दोनों को मिलाते हैं और देखते हैं
हुँ।
हम्म।
कि कितना मेल है उसमें।
हम्म।
और फिर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बताएगा कि हाँ, प्रणय ये पेपर के लिए एकदम एक्सपर्ट है, आप उसको दे सकते हैं।
हम्म। हम्म, हम्म।
तो ये पहला काम है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का कि बस बताने के लिए कि कौन-सा जो रिव्यूअर है, वो इस पेपर के लिए अच्छा है।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
फिर एक और काम है अ, कि जब रिव्यूअर रिव्यू करते हैं, तो उन्होंने उनको एक चीज़ तो देखना है कि इस पेपर में सब सही है या नहीं।
हम्म।
और उसके अलावा सामान्य तौर पे जर्नल और कॉन्फ्रेंस कुछ और चीज़ें देखने को कहते हैं। जैसे कि कहने अ, देखने को कहते हैं कि ये अच्छे से लिखा गया है या नहीं।
हम्म। हम्म।
है ना? ये भी देखने को कहते हैं कि कई कई क्षेत्रों में कि इसमें कितनी नॉवेल्टी है, कितना नया चीज़ है।
हम्म।
अ, कई क्षेत्रों में जैसे कि इंजीनियरिंग में, कंप्यूटर साइंस में बस प्रयोग नहीं है, वो रिसर्च पेपर में मुख्य भाग होता है कि कुछ नया एल्गोरिथम बनाना, नई वस्तु बनाना।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो रिव्यूअर को ये भी देखना है कि कितना नॉवेल्टी है, कितना नया है, वगैरह, है कितना नयापन है वगैरह।
नयापन है। हम्म। हम्म। हम्म।
ये काफ़ी चीज़ें देखने को कहते हैं। अब एक और परेशानी काफ़ी होती है कि अलग-अलग रिव्यूअर जो हैं, उनके दिमाग में महत्व अलग-अलग होता है, जो अलग क्राइटेरिया है उनका। जैसे कि सौरभ को
बिल्कुल। हम्म।
हुँ।
लगता है कि नवीनता इतनी ना हो, पर पेपर बहुत अच्छे से लिखा होना बहुत मुख्य है।
हम्म। हम्म।
हुँ।
जबकि प्रणय को लगता है कि हाँ ठीक है, ठीक से नहीं लिखा तो कोई बात नहीं, लोग समझ लेंगे, पर नवीनता होना बहुत ज़रूरी है। है ना?
हम्म।
हुँ।
अब एक पेपर आया जो बहुत नवीन है पर अच्छे से नहीं लिखा, तो अगर सौरभ को जाएगा तो सौरभ बोलेंगे नहीं इसको निकालो बकवास है।
हम्म।
जबकि प्रणय को जाएगा बोलेगा अरे क्या महान पेपर है।
हुँ।
हम्म।
हुँ।
तो इसको सब्जेक्टिविटी कहते हैं। तो एआई का उपयोग करते हैं कि ये सब्जेक्टिविटी कम करने के लिए, कि एआई पता करेगा कि हाँ देखो प्रणय बहुत जोर दे रहा है नवीनता पे, सौरभ बहुत जोर दे रहा है अ, सरल जो अच्छा लिखा हुआ है उस पे, और कैसे उसको ठीक करना।
हम्म। हम्म।
तो उसके लिए भी उपयोग होता है।
हम्म। हम्म।
फिर एक और उपयोग है ये जो गलत करते हैं जानबूझ के,
हुँ।
हम्म।
वो चीज़ें पता करना। हाँ, तो उसके कई-कई अ, अलग तरह से अ, उपयोग हुआ है इसमें।
हम्म।
अ, एक ये है कि कई बार लोग जब पेपर लिखते हैं, तब जैसा मैंने कहा असली में प्रयोग नहीं किया, बस कुछ ना कुछ खुद से ऐसा बना के डाल देते हैं, ठीक है?
हम्म।
हुँ।
तो एआई ने काफ़ी सारा ऐसों को पकड़ा है। ठीक है, एक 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 अ, आपको 1-2 उदाहरण देता हूँ।
अच्छा।
तो एक उदाहरण ये है कि ऐसे कई बार लोग मान लो एक प्रयोग है बायोलॉजी में कि इंसान के शरीर के अंदर जो सेल्स हैं उसको देखकर उसका कुछ करना, ठीक है?
हम्म।
तो उसमें अभी रिसर्च पेपर में वो माइक्रोस्कोप से जो दिखा है वो सेल्स की तस्वीरें भी डालते हैं।
हम्म।
ठीक है।
हम्म।
अब कई बार ये पकड़ा है कि ये जो पेपर है उसमें जो सेल्स की तस्वीर है, वो तो 10 साल पहले वो पेपर छपा था, उसमें जो
हम्म।
ओह!
सेल्स की तस्वीर थी वही का वही है।
ओह!
<laughs> अच्छा,
टोक दिया।
हाँ, सीधा।
हम्म, हाँ। हम्म, हम्म।
है ना? तो ये सब पकड़ने में मदद करता है या प्लेजरिज़्म पकड़ने में मदद करता है।
हम्म।
हुँ।
फिर अभी हमने ये भी बात किया कि कुछ लोग ऐसे समूह बना के एक-दूसरे का पेपर रिव्यू करने की कोशिश करते हैं वगैरह, तो वो सब भी कम करने में अ, उपयोग हो रहा है।
हम्म। हम्म, वाह, बहुत बढ़िया।
हुँ, हुँ, हुँ।
तो अ, मतलब एक और तरीके से इसे कहें तो विज्ञान को वैज्ञानिकों से भी बचाने की जरूरत है।
हाँ।
<laughs> तो और कभी-कभी अ, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वगैरह से अ, हम लोग ये सब चीजें जो अ, लोग शायद जाने अनजाने में या जानबूझ के कर रहे हैं उसे हम लोग कम कर सकते हैं, है ना?
हाँ। हाँ, जी, वो तो है
हुँ।
तो ये
पर पर बस एक बात कि जो अ, जानबूझ के जो करते हैं, तो मेरे हिसाब से इतना कुछ नहीं है।
हम्म।
तो बस ये मैं अ, क्लैरिफ़ाई करना चाहता हूँ क्योंकि ये ऐसा नहीं लगना चाहिए अ, दर्शकों की अरे! पूरा विज्ञान में ही पूरा गड़बड़ है वगैरह।
बिल्कुल।
तो ज़्यादातर सब सही अच्छा है, पर हम बार-बार ये प्रयत्न करते रहते करते रहते कि कुछ भी ऐसा गड़बड़ हो, तो उसको
हाँ। हुँ।
हम्म।
पता करें और उसको ठीक कर पाएँ।
हुँ, हुँ, हुँ।
बिल्कुल, बिल्कुल, बहुत अच्छी बात की और, और वही ये एक कंटिन्यूअस लर्निंग का प्रोसेस है ना, जैसे कि हम, मुझे एक और उदाहरण आया, याद आया जब आप बात कर रहे थे, जैसे कोविड के दौरान भी, अ, पहले एपिडेमियोलॉजिस्ट कह रहे थे कि, अ, मास्क, क्लॉथ मास्क भी चलेगा, उसके बाद, अ, नया रिजल्ट आया कि क्लॉथ मास्क शायद इतना इफेक्टिव नहीं है। तो कई लोग को लगता है कि ये, ये देखो कैसा है साइंटिस्ट, इसको पता ही नहीं है, पहले कुछ बोलते हैं फिर उसके बाद एकदम उल्टा बोलते हैं।
जी।
लेकिन जैसा कि हम लोगों ने कहा कि साइंस असत्य को निरंतर नकारने की कोशिश है, बस वही है साइंस, है ना।
जी।
तो पहले जो था असत्य वो हम लोग को था कि ठीक है, अ, उससे हमें ये रिजल्ट मिला था कि शायद, अ, क्लॉथ मास्क भी चलेगा, लेकिन जैसे हमें और डेटा मिला और सबूत मिले तो हमें पता पड़ा कि नहीं है।
जी, बिल्कुल। जी।
तो ये एक्चुअली साइंस काम कर रहा था, साइंस की हार नहीं है, ये साइंस की जीत है।
जी, बिल्कुल।
लेकिन कई लोगों को लगता है अरे कैसे पहले तुम ये बोल रहे थे अब ये बोल रहे हो, ये तो मतलब हम नहीं मानेंगे आपको,
हुँ। हुँ।
जी, जी, बिल्कुल।
हुँ, हुँ।
कैंसिल कर देंगे।
जी, बिल्कुल और
हम्म।
हुँ।
जैसे आपने पहले कहा था कि कॉन्टेक्स्ट भी निर्भर करता है कि पहले का जो स्टडीज़ थे वो शायद डेल्टा वेरिएंट पे थे, अब के अभी ओमिक्रॉन पे हैं, तो वो भी फ़र्क है बहुत बड़ा।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। हम्म।
हुँ, हुँ, बिल्कुल। ये प्रणय इसका ऐसा एक और एग्ज़ाम्पल एसिमोव भी बहुत अच्छा देते हैं कि भई जैसे लोग बोलते हैं कि भई साइंस वालों को क्या पहले साइंटिस्ट लोग ही बोलते थे ना कि अर्थ फ्लैट है, फिर उन्होंने बोला अर्थ का गोला इतना है, अभी बोलते हैं इतना है।
ए हम्म।
तो लेकिन उसने कहा कि ये सब भी जो है जैसे-जैसे हमारे प्रयोग बढ़ते जा रहे हैं, वो वो भी एक तरीके की एक्यूरेसी है, हम धीरे-धीरे और ज़्यादा जानते जा रहे हैं।
जी।
तो कोई गोलाई भी है, वो अगर हम बहुत ही स्थूल हम अगर बहुत ही पास से देखें तो फ्लैट ही लगती है।
हम्म, हम्म।
जी।
फिर हमने देखा कि नहीं, हमको थोड़े और उसको हमको और थोड़ा-सा नापना आया तो हमको पता चला और इतना कितना गोल है, फिर और पता चलेगा तो पता चलेगा कितना गोल है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
तो इस तरह से कुछ चीज़ें जो हम अपने ही अनुमान बढ़ाते जाते हैं, वो भी एक साइंटिफिक प्रोग्रेस का तरीका है और
हम्म।
जी।
उसका नतीजा है। ये नहीं कि इसका मतलब कि साइंस ने आज ये कह दिया, कल वो कह दिया, ऐसा नहीं है।
हाँ, बिल्कुल ठीक है।
जी, बिल्कुल।
तो आगे बढ़ते हैं निहार, और हम लोग ये जानना चाहते थे किन कारणों से खराब विज्ञान होता है। जैसा कि हम लोगों ने कहा कि ज्यादातर तो कोई जानबूझ के नहीं करता, लेकिन कुछ ना कुछ ऐसे कंस्ट्रेंट्स तो होंगे, इंसान, अ, हर ज-, हर बार सही तो नहीं होता।
जी। जी।
तो क्या, अ, ऐसे कारण आपको पता है जो अक्सर सुनते हैं?
जी। जी, जी। जी, कई बार तो अब विज्ञानी ठीक से नहीं होता है गलती से कि अ, जो मान लो कि जो प्रयोग किया उससे अब एनालिसिस करके वैज्ञानिक को लगा कि हाइपोथेसिस का जवाब दे रहे हैं, पर नहीं हुआ।
हम्म। हम्म।
एक आपको उदाहरण दे सकता हूँ कि अ, ये उदाहरण असली में ये ये सच्ची घटना है, थोड़ी ज़्यादा पेचीदा है तो उसको थोड़ा सरल बना के अ, बता रहा हूँ कि ये अब कोविड जब शुरू हुआ था अ, जब चीन से बाहर निकला ही था, तभी काफ़ी सारे लॉकडाउन वगैरह सब शुरू हुए थे ना।
हम्म। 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 हम्म।
तो उस समय कुछ वैज्ञानिक थे, उनको पता करना था कि उनके खुद के शहर में कितने प्रतिशत लोगों को कोविड है। ठीक है, उनको ये अनुमान लगाना था।
हम्म।
तो उन्होंने सोचा अब कैसा करें? तो उन्होंने ये देखा कि देखो कोविड का टेस्ट मिलना तभी बहुत मुश्किल था।
हम्म। हम्म।
पर उनको किसी तरह से उनके पास बहुत सारे कोविड टेस्ट उनको मिले थे। तब उन्होंने हर जगह इश्तेहार लगाया और कहा कि अगर आपको कोविड का टेस्ट करना है, तो इस पते पे, इस समय पे आ जाइए और हम मुफ़्त में कोविड टेस्ट करके देंगे आपको। ठीक है?
हम्म।
ताकि लोग आएँ और फिर ये लोग माप पाएँ।
हम्म।
तब बहुत सारे लोग आए, इन्होंने उनका कोविड टेस्ट किया और फिर नतीजा ऐसा आया कि उसमें से प्र 25% लोगों को कोविड था।
हम्म।
तब उससे उन्होंने नतीजा बताया कि हमारे शहर में जो सामान्य जनता है उसमें से 25% लोगों को कोविड है।
हम्म।
अब इसमें तो गड़बड़ हुई क्योंकि उन्होंने कहा था कि अरे आइए कोविड टेस्ट कीजिए, ठीक है? पर अगर अभी लॉकडाउन है, मैं 1 महीने से घर पे बैठा हुआ हूँ, मुझे पक्का पता है मुझे कोविड नहीं है, तो मैं वहाँ जाके टेस्ट क्यों करवाऊँगा?
हम्म। हाँ। हम्म।
पर अगर मेरा कोई ऐसा काम है, मेरी ऐसी कोई नौकरी है जिससे मुझे चाहिए कि मैं जिसमें ज़रूरत है कि मैं बाहर जाऊँ, दूसरे लोगों से मिलूँ वगैरह, तो मुझे ज़रूरत है कि मैं कोविड टेस्ट करवाऊँ क्योंकि काफ़ी ज़्यादा संभावना है टेस्ट हो अ, कोविड होने की मुझे।
हम्म।
तब जो लोग वहाँ पे आए थे उनके पास टेस्ट करवाने, अब वो तो एक बायस्ड सैंपल है ना, वो वही लोग हैं जिनको ज़्यादा संभावना है कोविड होने की। तो
बिल्कुल।
हुँ,
हम्म।
इससे तो आप प 25% है तो ये नहीं कह सकते कि पूरे शहर में पत्तीस 25% है, है ना?
हुँ।
हम्म।
ये जो कहते हैं कन्फाउंडिंग फैक्टर था। तो उन्होंने तो बस पेपर लिख दिया।
हम्म। हम्म।
और वो गलती थी और फिर पता चला दूसरे वैज्ञानिकों ने कहा कि अरे ये तो गलत है, है ना? ऐसा आप नहीं कर सकते।
हम्म।
तो ऐसा कभी-कभी होता है कि जो प्रयोग है उसमें गलती होती है या प्रयोग का जो एनालिसिस करके नतीजा लाते हैं उसमें गलती होती है। ये एक तरह है।
हम्म।
अब एक और तरह है कि आपको जो पहले से आपके दिमाग में है, जैसे हमने शुरुआत में बात किया था, पहले से आपके दिमाग में कुछ है और फिर आप शायद आपका एक्सपेरिमेंट या उसी तरह से करोगे जिससे कि वही नतीजा आए जो आपके दिमाग में पहले से है। तो वो न्यूट्रल व्यू पॉइंट नहीं लिया, वो बायस्ड तरह से आपका डिज़ाइन हुआ ताकि ज़्यादा संभावना हो कि वही आए।
हाँ। हम्म।
और कभी-कभी ये गलती से होता है, कभी कुछ जानबूझ के भी होता है। तो जैसे कि एक अ, उदाहरण है कि काफ़ी साल पहले एक वैज्ञानिक थे ब्रिटेन में और उनको पैसा दिया उनको पैसा मिला था कुछ ऐसे संगठनों से जो वैक्सीन्स के खिलाफ थे।
हम्म।
ठीक है?
अच्छा।
तब इन्होंने कहा कि मैं संशोधन करता हूँ कि वैक्सीन से क्या गड़बड़ हो सकती है।
हम्म।
और फिर उन्होंने तो एक पेपर लिख दिया कि हाँ, कुछ 12 बच्चे थे, इनको ये वैक्सीन मिला और सबको कुछ ना कुछ बड़ी गड़बड़ हुई।
हम्म।
ठीक है, उन्होंने ऐसा पेपर लिख दिया। और फिर एक मशहूर जर्नल है लैंसेट, उसमें छप भी गया। तो पीयर रिव्यू को में गड़बड़ नहीं पता चली और ये छप गया।
हम्म।
और उसके बाद बहुत ही बड़ा हाहाकार हुआ इससे।
हम्म।
तो इसकी वजह से अभी बहुत सारे जो माँ-बाप हैं वो अपने बच्चों को वैक्सीन देना बंद कर दिए। ऐसे सब बहुत सालों तक परेशानी हुई, ठीक है?
हम्म।
पर ये था कि सबसे पहले तो ये जो वैज्ञानिक है, इनको पैसा मिला था इन संगठनों से, जो संगठन वैक्सीन के खिलाफ है, है ना?
हम्म।
हुँ।
और फिर इनका जो एक्सपेरिमेंट था, उसमें ऐसे ही बच्चों को चुना था उन्होंने जिसका कुछ ऐसा गड़बड़ है।
हम्म। हम्म।
तो जब एक्सपेरिमेंट किया तो पहले से ही उन्होंने ऐसा चुन के रखा कि नतीजा आए कि हाँ, गड़बड़ है वैक्सीन से।
हम्म।
है ना? तो उन्होंने एक्सपेरिमेंट सही नहीं किया और फिर उनको पूरा इतना बड़ा कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट था, उनको फंडिंग वहाँ से मिल रही थी। तो ये बहुत बड़ी अ, गलत बात हुई और अ, दुख की बात यह है कि अभी तक वो एंटी वैक्सीनेशन मूवमेंट जो चल रहा है, उसमें कई बार वो पेपर को लोग अभी भी बोलते हैं कि देखो, उस पेपर में पता चला था कि वैक्सीन से ऑटिज़्म होता है।
हम्म। हम्म।
हुँ, हुँ।
तो एक और गलत है कि जो वैज्ञानिक है उन्होंने ही पहले से कुछ सोच के रखा है, शायद उनको पैसा कहीं से मिल रहा है वगैरह और उसकी वजह से ये कर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
तो अभी ये अ, विज्ञान में ये हुआ है कि अगर आप कोई भी विज्ञान कर रहे हो, तो आपको उसमें ये भी लिखना है कि आपको विज्ञान के लिए पैसा कहाँ-कहाँ से मिला है।
हम्म।
ताकि दूसरे लोग ये भी अ, बात देख पाएँ कि अच्छा, इसको एंटी वैक्सीनेशन संगठन से पैसा मिला है और ये एंटी वैक्सीनेशन बातें बोल रहे हैं, तो शायद कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट हो सकता है।
हम्म, हम्म।
ना।
आपका एआई मॉडल इसको जांचने की, की कोशिश करता है क्या, कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट को?
अ, जी, जी। तो कॉन्फ्लिक्ट्स ऑफ इंटरेस्ट अ, एआई मॉडल्स जो हैं आजकल कॉन्फ्लिक्ट्स ऑफ इंटरेस्ट ढूँढने की बहुत कोशिश करता है कि कई अलग-अलग तरह के कॉन्फ्लिक्ट्स ऑफ इंटरेस्ट पता करने की कोशिश कर रहा है।
अच्छा।
अ, जैसे कि मान लो वो पता करने की कोशिश करेगा कि प्रणय 2007 में सूरतकल में पढ़ रहे थे, मैं भी 2007 में सूरतकल में पढ़ रहा था, तो चलो इन दोनों को मत दो।
हम्म। हम्म। हम्म।
है ना?
हम्म, हम्म।
सामान्य तौर पे जो जर्नल के पास जानकारी होती है वो इसके बारे में नहीं होती, उसके पास होती है कि मैं अभी Carnegie Mellon में काम कर रहा हूँ। पर ये ऐसी भी चीज़ें ढूँढ के फिर कॉन्फ्लिक्ट्स बताएगा।
हम्म, हम्म। हाँ, अगर वो लिंक्डइन सर्च कर लेगा तो उसको मिल जाएगा ऐसे।
जी, जी।
तो हम्म, ठीक है।
जी।
ठीक, अ, और एक और निहार, जैसे, अ, मतलब ये तो, अ, कुछ लोगों ने जानबूझ के किया था जैसा आपने कहा, पर ए-, ऐसे भी होता है ना जैसे कि अब, अ, पब्लिश और पेरिश जैसे बोलते हैं लोग, क्योंकि बहुत प्रेशर रहता है पेपर निकालने के लिए, फिर आपको टेन्योर मिलेगा, आप असिस्टेंट प्रोफेसर से प्रोफेसर बनेंगे, फिर पेपर भी जो निकालना है उसमें आपको हमेशा एक धांसू रिजल्ट दिखाना है।
जी। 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 जी।
तो मैंने देखा है कि अब शायद साइंस बदल रहा है और नॉन रिजल्ट्स, मतलब अगर आपका कुछ फेल भी हुआ है, हाइपोथेसिस नहीं प्रूव हो रही है, तो भी आप पेपर लिख सकते हैं, पर इतनी उसे, अ, एक्सेप्टेंस नहीं है अभी भी।
जी। जी। जी।
तो हर कोई चाहता है कि वो अपने रिजल्ट को और बढ़ा चढ़ा के बोले कि अरे मैंने तो फोड़ ही दिया, तो ये भी शायद एक बड़ा प्रॉब्लम होगा।
जी। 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 जी, जी, बिल्कुल। और यहाँ पे भी 2 तरह के परेशानियाँ हैं। पहला कि गलती होना और दूसरा कि गलत करना।
हम्म। हम्म।
तो इसमें गलती होने में क्या है कि जैसा आपने कहा कि अ, कई सारा दबाव रहता है कि ज़्यादा से ज़्यादा पेपर लिखो और वो सबसे बड़े से बड़े कॉन्फ्रेंस या बड़े-बड़े से बड़े जर्नल में छपे।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब परेशानी ये है कि जब भी कोई पॉज़िटिव रिज़ल्ट होता है, तो
हुँ।
हम्म।
वो ज़्यादा कई बार धांसू ज़्यादा रहता है। जैसे कि हमको मान लो ऐसे मैं कुछ बना रहा हूँ उदाहरण के लिए कि मान लो हमें पता चले कि करेला और नींबू साथ में खाया तो उससे कोविड ठीक होता है, ठीक है?
हम्म। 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 हम्म।
हुँ।
हम्म।
तो अगर मैंने सही से एक्सपेरिमेंट किया, प्रयोग किया, सही एनालिसिस किया और पता किया कि करेला और नींबू खाने से कोविड ठीक हुआ, तो वो तो एकदम धांसू हो गया ना, सब जर्नल
हम्म। हम्म।
हुँ।
बोलेंगे अरे! ये तो हमको चाहिए पेपर, क्या महान है।
हम्म, हम्म।
हुँ।
पर अगर मान लो मैंने ऐसा प्रयोग किया, करेले और नींबू खाया और फिर पता चला कि उससे कोविड ठीक नहीं होता। तो आपको दिलचस्प लगेगा मतलब आप बोलोगे हाँ, ठीक है।
हम्म। <laughs> हाँ, हाँ।
है ना? तो ये एक पॉज़िटिव रिज़ल्ट पे बायस होता है कि जो पॉज़िटिव रिज़ल्ट है कि हाँ, करेला और नींबू खाओ तो कोविड ठीक होगा, वो ज़्यादा धांसू रहता है, ठीक है?
हम्म। हम्म। हम्म।
तो उससे अभी कई परेशानियाँ होता हो स होती हैं। एक परेशानी ये होती है कि जब पीयर रिव्यू पे जाता है, तो रिव्यूअर को कई जर्नल ये भी पूछते हैं कि ये कितना दिलचस्प है।
हम्म, हम्म।
हुँ।
और अभी पॉज़िटिव रिज़ल्ट है तो ज़्यादा दिलचस्प होगा तो वो पब्लिश हो जाएगा। तब उससे क्या परेशानी होती है? उससे ये परेशानी होती है कि अभी बहुत सारे जो छपे हुए रिज़ल्ट हैं सब पॉज़िटिव हैं और नेगेटिव नहीं छपे हैं।
हम्म।
पर असली में जब आप कोई प्रयोग करोगे तो थोड़ा रैंडम चांस ही है कि भले ही रिज़ल्ट नेगेटिव भले ही असली में नेगेटिव है, पर बस रैंडम चांस से पॉज़िटिव हो जाए।
हम्म।
हुँ।
तो जो सब नतीजे छपे हुए हैं, उसमें बहुत सारे ऐसे भी हैं, जो बस रैंडम चांस से आ गए हैं।
हम्म।
ठीक है?
हुँ।
तो ऐसा लोगों ने ये भी पता किया है कि जो सब अ, मेरे ख़्याल से साइकोलॉजी में सबसे पहले ऐसा अ, स्टडी हुआ था कि जो सब पेपर्स छपे हुए हैं, जिसमें पॉज़िटिव रिज़ल्ट्स हैं, उसमें काफ़ी ज़्यादा प्रतिशत जो पेपर है, वो असली में रिज़ल्ट सही नहीं है। बस रैंडम चांस से पॉज़िटिव हो गया और फिर वो एक्सेप्ट हो गए क्योंकि पॉज़िटिव था।
हम्म। हम्म।
हुँ।
तो ये पता कि उसके बाद अभी काफ़ी जर्नल्स सब अपनी नीतियाँ बदल रही हैं। तो अब ये नीति ये है कि आप अपना सवाल लिखो, हाइपोथेसिस लिखो और आप कैसे ये प्रयोग करोगे, कैसे एनालिसिस करोगे वो लिखो और बस वो पीयर रिव्यू के लिए भेजो, नतीजा नहीं।
हम्म।
हाँ, उसके बाद रिव्यूअर बोलेंगे कि हाँ, ये आपने जिस तरह से प्रयोग करने वाले हो, जिस तरह से एनालिसिस करने वाले हो, सब सही लग रहा है और वो रिव्यूअर उसको रिव्यू करेंगे और उसके
हुँ।
हम्म।
बाद नतीजे डालो।
अच्छा।
हुँ, चाहे
हम्म।
तो अब जी, जी।
पॉज़िटिव हो, चाहे नेगेटिव।
तो अब वो अलग कर दिया, है ना? तो बस मेरे पेपर में मैं लिखूँगा कि मैं देखने वाला हूँ कि करेले और नींबू से कोविड ठीक होता है या नहीं।
हम्म।
अब रिव्यूअर आप हैं, आप बताएँगे कि ये दिलचस्प है या नहीं, ये सही है या नहीं, जो मेरी प्रक्रिया है।
हम्म।
हुँ।
हम्म।
हुँ।
तो ऐसी कई गलतियाँ होती हैं, कई बार और कभी-कभी कुछ जानबूझ के भी होता है।
हम्म।
अ, जैसे कि कई देशों में अ, टेन्योर के लिए, नौकरी के लिए, प्रमोशन के लिए बस पेपर गिनते हैं कि आपने कितने पेपर छापे।
हम्म।
हुँ।
तो उससे और और ये सरकार के सब नीतियाँ होती हैं, ठीक है? कई देशों में और उससे फिर बहुत दबाव आता है वैज्ञानिक पे कि बहुत ज़्यादा पेपर छापो।
हम्म।
तो उससे उसकी वजह से जैसे हमने बात किया कई बार लोग नकली पेपर बनाते हैं।
हम्म। हम्म।
तो जैसे कि अभी मैं पढ़ रहा था चीन में कुछ कंपनी है कुछ कंपनी है जो नकली पेपर्स बनाती है।
हम्म।
अच्छा।
और फिर वो नकली पेपर वैज्ञानिकों को बेचती है, कि आप
हम्म।
ओह! कि अपना नाम लगा लो।
अपना नाम डालिए हाँ, खुद का नाम लगा लो इतने पैसे में।
हम्म। हम्म।
हुँ, अरे!
हम्म।
ठीक है, तो वहाँ पे इस तरह से पूरा बाज़ार है और ये भी बाज़ार है कि अगर मैं एक वैज्ञानिक हूँ, मैंने विज्ञान किया, मान लो सब सही विज्ञान किया, ठीक है?
वाह!
और फिर उसके बाद मैं वो पेपर को बाज़ार में डालूँगा कि और कौन-सा वैज्ञानिक है जिसको मेरे पेपर में ऑथर बनना है, जिसको मेरे साथ
हुँ। ओह!
हाँ।
सहयोगी बनना है, आप मुझे इतना पैसा दो, मैं आपका नाम डाल दूँगा इसमें।
हुँ।
हम्म।
वाह!
तो ये सब भी गलतियाँ होती हैं और ये चीन में तो काफ़ी सारी बार बाहर आई है, पर और भी जगह पे कभी-कभी होती है।
हाँ, और भारत में प्रीडेटरी जर्नल्स का भी प्रॉब्लम रहता है ना कि आप क्योंकि आपको पेपर ही पब्लिश करना है तो मैं ही शुरू कर देता हूँ एक जर्नल, उसमें आप पब्लिश हो जाएँगे और फिर आप बता सकते हो, तो वो भी एक प्रॉब्लम होता है शायद।
जी। जी, जी। और हाँ, या तो कोई और कंपनी शुरू करेगी जर्नल और बोलेगी कि आप सबमिट करो, और वो बोलेंगे कि हम पीयर रिव्यू करेंगे वगैरह, पर आप जो भी भेजो सब छाप देंगे।
हाँ। हाँ।
हुँ, हुँ।
हाँ, इसके ऊपर वो एक सोका सोकाल अफेयर भी था ना कि अ, किसी ने कुछ एकदम बकवास लिख के अ, छाप दिया अ, और भेज दिया जर्नल पे और वो एक्चुअली पब्लिश हो गया और फिर वो साबित करने के लिए कि कई बार
हाँ। जी।
जी।
ये चीजें ठीक से नहीं होती। अ, तो ये भी पता पड़ा।
हुँ। और और हिंदुस्तान में तो कई पीएचडी आई मीन जो थीसिस हैं वो भी मतलब नकल वाले तो बहुत बार निकले हैं प्रणय।
जी, जी, वो
तो ये भी एक परेशानी पाई गई है हिंदुस्तान में क्योंकि पेपर तो फिर भी काफ़ी मतलब वैसे तो पीएचडी थीसिस भी काफ़ी लोग रिव्यू करते हैं, लेकिन वहाँ भी होता है तुम मेरे स्टूडेंट का कर देना, मैं तुम्हारे स्टूडेंट का पास कर देता हूँ।
हम्म, हम्म।
जी, जी।
हम्म।
तभी एआई उसमें प्लेजरिज़्म में कम से कम और भी मदद कर रहा है। एआई से प्लेजरिज़्म पकड़ने में।
हाँ, बिल्कुल। एटलीस्ट कॉपी किया हो लेकिन अब पुराना आप थी सारी चीज़ें तो डिजिटल भी नहीं है ना, अब नए में धीरे-धीरे आता रहेगा, लेकिन आपने एक 15 साल पुराना ले लिया, वो कागज़ों में ही छुपा हुआ है।
हम्म।
जी, सही बात है।
पर निहार, इसमें, अ, आपको नहीं लगता इकोनॉमिक्स से भी कुछ फायदा हो सकता है? जैसे अब, अ, देखें हम लोग रिव्यूअर के इंसेंटिव्स को, आप रिव्यूअर को एक तो कोई पैसा नहीं दे रहे, कोई इंसेंटिव ही नहीं है कि मैं मेहनत से रिव्यू करूँ, तो दूसरे इंसेंटिव ज्यादा है कि मैं, मेरा चाचा भतीजा है तो मैं उसको थोड़ा फेवर कर दूं या वगैरह वगैरह।
जी।
तो, अ, इकोनॉमिक्स से भी शायद कुछ-कुछ, अ, इंसेंटिव्स ठीक किए जा सकते हैं ना। वो, अ, अगर रिव्यूअर का काम जहां तक मुझे पता है, अ, मॉनेटरी बेनिफिट नहीं होता उन्हें, कुछ भी नहीं कर सकते, तो वो क्यों इतनी मेहनत करेंगे कि मैं ठीक से रिव्यू करूं, अ, सब प्रोसीजर चेक करूं, क्या, क्या फायदा है मुझे, क्या फायदा है उसमें?
नहीं है। जी। जी, सामान्य तौर पे
आप उस मेरे को उसमें पॉइंट्स तो नहीं दे रहे उसके लिए, मेरी प्रमोशन उसकी वजह से तो हो नहीं रही है।
जी। जी, सामान्य तौर पे तो रिव्यूअर बस इसलिए रिव्यू करते हैं क्योंकि विज्ञान को और मजबूत बनाना है। सामान्य तौर पे ये इंसेंटिव रहता है और उससे अभी तक चल रहा है।
हम्म।
और उसके अलावा अ, काफ़ी सारे ऐसे प्रयत्न हुए हैं जिससे कि बेहतर इंसेंटिव्स कर पाएँ।
हम्म।
अ, एक ऐसा प्रयत्न है कि एक वेबसाइट है जिसमें कि किसने कितना पेपर्स रिव्यू किए वो सब लिखा हुआ होता है, तो ऐसे लीडर बोर्ड की तरह, ठीक है?
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
तो उनको उम्मीद है कि अगर कोई ऐसा है जो बिल्कुल रिव्यू नहीं कर रहा है तो वो भी सामने आए, है ना? लोगों को पता चला अरे ये व्यक्ति तो रिव्यू नहीं कर रहा है।
हम्म।
अ, एक और कुछ और वेबसाइट्स हैं जिसमें कि जो रिव्यू लिखे हुए हैं वो सब पब्लिक बना देते हैं, कोई भी देख सकता है। हर एक पेपर का रिव्यू कोई भी देख सकता है।
हम्म।
तो उससे भी उनको उम्मीद है कि रिव्यूअर को पता है कि मेरा रिव्यू सब देख पाएँगे, तो अब शायद बेहतर रिव्यू करें।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
कुछ जगह पे रिव्यूअर का नाम भी पब्लिक बनाते हैं। अब उसमें और कुछ परेशानी हो सकती है, पर रिव्यूअर का नाम भी पब्लिक बनाते हैं ताकि अब और भी इंसेंटिव आए ठीक से काम करने का।
हम्म। हम्म। हम्म।
हम्म, हम्म।
हुँ।
कुछ-कुछ जगह पे पैसे भी कोशिश किया है, पर अभी तक इतना कुछ चला नहीं है, क्योंकि अभी
हुँ।
हम्म।
इंसेंटिव्स बहुत बदल जाते हैं अगर पैसा दिया तो, है ना?
हम्म।
हुँ।
मुझे सही में विज्ञान को अच्छा करना है, वो मेरा अभी मोटिवेशन है या
हुँ।
हम्म।
मुझे अभी पैसा कमाना है उसके लिए। तब
हम्म।
हुँ।
काफ़ी कौन लोग करेंगे रिव्यू अभी, कैसे करेंगे, काफ़ी बदल जाता है।
हम्म, हम्म।
अ, तो इंसेंटिव्स का हाँ, जैसे आपने कहा बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, काफ़ी लोग कोशिश कर रहे हैं अलग-अलग चीज़ें करने की। अ, पर अभी अ, इतना अच्छा कुछ सॉल्यूशन नहीं मिला है।
हम्म।
हुँ।
हम्म, हम्म।
नहीं, जैसा आपने आपने एग्ज़ाम्पल अ,
इस पे ही एक एक्सपेरिमेंट होना चाहिए।
जी।
हाँ।
जैसा एग्ज़ाम्पल दिया ना निहार तुमने कि आई मीन अ, इंसेंटिव ज़रूरी नहीं है ना पैसे का हो, अ, साख का, रेपुटेशन का भी इंसेंटिव हो सकता है।
हम्म।
जी, जी।
हाँ। हम्म, बिल्कुल। तो ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं, बहुत कुछ समझने में मिला। अ, अब एक हम लोग रिसर्च के पाइपलाइन के एकदम शुरुआत में आ जाते हैं पीएचडी के ऊपर। तो ये एक सवाल था कि विज्ञान करने के लिए पीएचडी किस तरह कामगार साबित हो सकती है, और क्योंकि पीएचडी तो एक जर्मन सिस्टम है, 200-300 साल पुराना है, आजकल का साइंस शायद बदल गया होगा, क्योंकि पहले एक इंसान एक पेपर लिखता था, अभी कितने 50 लोग मिलके एक पेपर लिखते हैं वगैरह वगैरह।
जी। जी। जी।
तो पीएचडी के बिना आज के दौर में हम अच्छा विज्ञान नहीं कर सकते क्या? आपको क्या लगता है?
जी। जी, तो पीएचडी अ, या कोई भी डिग्री किसी भी चीज़ के लिए ज़रूरी नहीं है, पर उसके कई फ़ायदे हैं, ठीक है? क्या फ़ायदा है?
हम्म।
पहला तो ये कि कई जगह पे अगर आपको नौकरी चाहिए रिसर्च की तो वो माँगते हैं कि पीएचडी हो, ठीक है? तो वहाँ पे ज़रूरी होता है, पर मान लीजिए वो नहीं है, फिर भी पीएचडी करने के क्या फ़ायदे हैं रिसर्च में? तो हमको स्कूल में या हम जब अ, अंडर ग्रेजुएट करते हैं, कॉलेज में जाते हैं, तभी हमको विज्ञान कैसे करना है इतना सीखने को नहीं मिलता है, है ना?
हम्म। हम्म।
तो पीएचडी में काफ़ी सीखने को मिलेगा कि विज्ञान कैसे करते हैं और उसका अनुभव मिलेगा। और ये ज़रूरी है और ये काफ़ी काम आता है क्योंकि विज्ञान करना, रिसर्च संशोधन करना, सामान्य कोर्स लेना, क्लास में जाना, एग्ज़ाम लिखना, उससे बहुत अलग है, ठीक है?
हम्म।
तो क्या-क्या सीखने को मिलता है, क्या अनुभव मिलता है? तो पहला तो ये है कि हम ये Scientific Method सब सीखते हैं और इससे फिर हमें पता चलता है कि किस तरह से सही तरह से विज्ञान करना। पर उसके अलावा और भी कई चीज़ें हैं, जैसे कि अगर आपने होमवर्क किया या आपने एग्ज़ाम दिया, ठीक है? तो उसमें कोई जो सवाल होते हैं वो ऐसे सामान्य तौर पे होते हैं जिसका जवाब प्रोफ़ेसर को या टीचर को पता है, कि वो एकदम क्लोज़्ड एंडेड होते हैं।
हम्म।
जबकि जब आप संशोधन कर रहे हो, तो बहुत ही ओपन एंडेड सवाल होते हैं।
है ना? तो वो ओपन एंडेड सवाल से कैसे डील करना, उसका काफ़ी अनुभव मिलता है, जो काफ़ी ज़रूरी होता है ऐसा अनुभव, है।
हम्म।
दूसरा ये है कि संशोधन में ये भी काफ़ी ज़रूरी है कि आप सवाल क्या पूछते हो, उसकी भी बहुत भूमिका है। क्या सवाल पूछते हो, प्रॉब्लम फॉर्मुलेशन कहते हैं उसको, है ना?
हम्म।
तो क्या सवाल पूछते हो, किस तरह से पूछते हो, वो बहुत ज़रूरी है। वो हम हमारे एग्ज़ा परीक्षा में या होमवर्क में नहीं सीखते हैं, तो इसका काफ़ी अनुभव मिलता है।
हम्म। हम्म।
फिर एक और बात है कि कई बार जब हम संशोधन संशोधन करते हैं, तभी तक ऐसा हो सकता है कि अटके रहोगे। जैसे कि मेरा काफ़ी संशोधन गणित पे भी है, तो कई बार ऐसे गणित के सवाल होते हैं जिसका जवाब तो किसी को नहीं पता दुनिया में, और मैं भी महीनों तक अटका रहता हूँ।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैं महीनों तक अटका हूँ कि इसको कैसे करे जाए।
हम्म। हम्म।
कभी-कभी सालों तक लोग अटके रहते हैं। तो अब उसमें क्या करें, कैसे कैसे अलग-अलग तरह से सोचें इसके बारे में, इस सब का भी अनुभव पीएचडी के समय मिलता है।
हम्म।
तो जब आप पीएचडी कर रहे हो तो बस ये है कि संशोधन का अनुभव।
हम्म।
तो अगर मान लो आपको कहीं और ऐसे ही मिलता है, तो तो अच्छा है, मतलब वो भी ठीक है।
हम्म।
तो फिर पीएचडी अनिवार्य ज़रूरी नहीं है, पर फिर भी ये अनुभव और ये सब सीखने में काफ़ी मदद करता है।
हम्म। बिल्कुल। अब दूसरे स्टेप पे आ जाते हैं प्रोफेसर के इंसेंटिव्स के बारे में। तो अब इ-, इस पे, अ, एक संस्थागत रूप से आप देखें तो आजकल का जो प्रोफेसर है वो, उनमें 3-4 फंक्शंस, अ, एक साथ लाद दिए गए हैं। एक तो उन्हें टीचिंग भी करनी है, एक तो उन्हें रिसर्च भी करना है, पर उनकी इवैल्यूएशन टीचिंग पे नहीं होती, उनके पेपर पब्लिकेशन पे होती है। फिर उन्हें पेपर पब्लिकेशन के लिए ग्रांट्स प्रपोजल लिखने पड़ते हैं।
जी। जी।
तो, अ, मुझे लगता है संस्थागत रूप से ये थोड़ा कमजोर ढांचा है, क्योंकि, अ, कई बार मतलब मैंने, अ, ये भी एक साइंटिफिक स्टेटमेंट नहीं है, लेकिन कई बार ऐसा ऑब्जर्व किया है कि लोग, अ, जो, अ, प्रोफेसर्स हैं वो टीचिंग को थोड़ा ऐसा भार समझते हैं कि यार कोई इस सेमेस्टर में 2 सेशन पढ़ाने हैं वगैरह वगैरह। अ, तो आपको क्या लगता है कि ऐसा डिसएम्बिगुएट करने की जरूरत है क्या कि जो रिसर्च है वो सिर्फ रिसर्च करे, जो टीचिंग करता है वो अच्छे से पढ़ाई सिखाए लोगों को? अ, ये आजकल का जो संस्थागत ढांचा है वो ठीक है क्या, जो एक ही प्रोफेसर सब कुछ कर रहा है?
जी, जी, तो इस पे तो काफ़ी चर्चा चर्चा वगैरह हुई है और अ, कुछ-कुछ यूनिवर्सिटी है, जैसे मेरी खुद की यूनिवर्सिटी, यहाँ पे कुछ लोग हैं जैसे मैं जो दोनों करते हैं, पर कुछ खासकर रिसर्च प्रोफ़ेसर ही हैं, कुछ खास करके टीचिंग प्रोफ़ेसर ही हैं, ठीक है?
हम्म। हम्म। अच्छा।
पर उसमें एक बात है कि जो मेरा जो पगार आता है यूनिवर्सिटी से, वो खासकर टीचिंग से आता है।
हम्म। हम्म।
हम्म, हम्म।
अच्छा।
ठीक है? और पर जैसा आपने कहा मेरा जो प्रमोशन वगैरह होता है, वो ज़्यादातर रिसर्च पे होता है।
हम्म।
हुँ।
तो टीचिंग भी देखते हैं, ऐसा नहीं कि टीचिंग नहीं देखते, अगर टीचिंग काफ़ी खराब किया, तो हाँ, वो काफ़ी खराब होगा मेरे टेन्योर वगैरह के लिए, तो टीचिंग देखते हैं पर ज़्यादा रिसर्च पे होता है।
हम्म।
तो पैसा कहाँ से आता है वो देखें वो देखते हैं तो टीचिंग से आता है। अम, फिर दूसरी बात कि ये ग्रांट्स का जो आपने कहा, वो भी अलग-अलग देशों में अलग-अलग तरह से है। तो जैसे कि मेरे ख़्याल से भारत में जब मैं आईआईएससी में मैंने मास्टर्स किया था, तभी जो विद्यार्थियों का जो फंडिंग है, जो सैलरी है वगैरह, वो सरकार से ही सीधा आता था।
हम्म।
है ना, प्रोफ़ेसर्स उसके लिए ग्रांट्स नहीं लिखते थे। तो जबकि अमेरिका में हम विद्यार्थियों के फंडिंग के लिए भी हमको ग्रांट्स लिखनी होती है।
हम्म। हम्म, हम्म।
तो भी अलग-अलग सरकारों ने अलग-अलग किया है। अम, तो उसमें कुछ-कुछ अभी यूरोप में ऐसा भी प्रयोग कर रहे हैं कि जो ग्रांट्स जो देते हैं, उसमें काफ़ी सारा रैंडमनेस डालें, कि मान लो 100 लोगों ने ग्रांट्स के लिए अप्लाई किया, तो उसमें फिर रिव्यू होगा, सबसे बढ़िया 20 को ग्रांट दे देंगे, नीचे वाले 30 को नहीं देंगे और बीच में जो है उसमें से रैंडमली कुछ लोगों को ऐसे चुन के देंगे, ये सब भी होता है।
हम्म। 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 हम्म।
अच्छा।
अ, तो लोग अलग-अलग इस तरह से कुछ प्रयोग, कुछ-कुछ एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं।
हुँ।
अब देखते हैं ये कहाँ जाता है।
हम्म। वाह वाह, बहुत अच्छा लगा निहार, आपसे बहुत कुछ सीखने मिला इसमें और दावा है कि हमारे लिसनर्स को भी अच्छी लगेगी ये विज्ञान पर विज्ञान की पुलियाबाज़ी। तो इसी मुद्दे पर फिर खत्म करते हैं इस एपिसोड को। बहुत बहुत शुक्रिया निहार, थैंक यू.
जी, जी, बहुत-बहुत
बहुत बहुत मज़ा आया निहार, एकदम विज्ञान का विज्ञान बहुत बढ़िया से आपने समझाया।
जी, और बहुत ही धन्यवाद कि मुझे यहाँ पे बुलाया और आपसे बात करने में सही में बहुत बढ़िया मज़ा आया।
और मैं अपने दर्शकों को एक और चीज कहना चाहूंगा, निहार ने अभी हालिया एक YouTube चैनल शुरू किया है मशीन लर्निंग इन हिंदी पे, हम लोग लिंक तो शेयर करेंगे, तो अगर कोई सीखना चाहता है मशीन लर्निंग और वो भी हमारी आम बोलचाल पुलियाबाज़ी वाली हिंदी में, तो निहार का चैनल जरूर देखिए। इसी बात पे
जी, धन्यवाद प्रणय। और बस एक बात कि अ, मैंने इस तरह से बनाया है और प्रयत्न है कि अ, कोई भी सीख पाए, बच्चे, बूढ़े, आप कोई भी नौकरी करते हो, कुछ भी करते हो, सीख पाए। इसके लिए कंप्यूटर प्रोग्रामिंग जानने की ज़रूरत नहीं है या कोई भी गणित जानने की ज़रूरत नहीं है।
हम्म, बिल्कुल, सो जरूर चेक कीजिएगा, लिंक हम अपने शो नोट्स में डालेंगे। Thank you.
धन्यवाद।
धन्यवाद।
Okay, we can stop the record.